हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। कहाँ गया? हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। ये हमारा रिवीजन का एक्चुअली कितना नंबर का लेक्चर है? ट्वेल्थ नंबर, ट्वेल्थ नंबर का लेक्चर है। एक मिनट मैं आपको ये करके दिखाता हूँ, जस्ट मुझे एक सेकंड दे दीजिए। ओके हेलो, ओहो हो, ओके हो गया, चलो स्टार्ट करते हैं। कहाँ पे गया? हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। ये हमारा रिवीजन का कितना नंबर का लेक्चर है? ट्वेल्थ नंबर का लेक्चर है। इससे पहले रिवीजन में हमने अब तक ग्यारह लेक्चर देखे देखे थे और ग्यारह लेक्चर में हमने जैसे डिसाइड किया था उसी तरीके से हमने हमारा जो सिलेबस है उसको हमने रिवाइज़ किया था। अब चलो आगे चलते हैं। आगे कहाँ पे हम यहाँ पे जो प्रीवियस लेक्चर था हमारा उसमें हमने क्या देखा था, कहाँ गया? हाँ, जो अगर बात की जाए Geography की तो हमने प्रीवियस लेक्चर में जो क्लासिफिकेशन ऑफ रॉक था ये देखा था, जो फंडामेंटल Geography का पार्ट था। जो आज का लेक्चर है उसमें हमें ना distribution of ocean and continent ये चीज़ देखनी है और उसमें हमें दो चीज़ें देखनी है, ये इसमें कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी देखनी है और सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी देखनी है। तो ये क्या है मैं आपको बताता हूँ। देखो मैं आपको स्टोरी बताता हूँ, कहाँ गया कुछ। हाँ, ये जो हमारा अर्थ है ना, ये देखिए हमने शुरू में क्या देखा, स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ इंटीरियर, हम Geomorphology देख रहे हैं तो उसमें शुरू में हमने अर्थ का जो इंटीरियर है उसके बारे में जाना। उसके बाद हमने क्लासिफिकेशन ऑफ रॉक, हमारे यहाँ पे जो सारे रॉक्स हैं उसके बारे में सारा क्लासिफिकेशन देखा। उस इग्निशियस रॉक होती है, मेटामॉर्फिक रॉक होती है, सेडिमेंट्री रॉक होती है। और अब हम आए डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ओशन और कंटिनेंट। इसका मतलब क्या है, देखो ये जो अर्थ बनी ना हमारी, तो अर्थ पे जो ओशन और कंटिनेंट ये कैसे बनी थी, मतलब हमारा जो कंटिनेंट है, जैसे हम एशिया का पार्ट है, India is a part of Asia continent, तो एशिया कैसे बना था, इस पैसिफिक ओशन कैसे बना है, तो इसके ना थ्योरी आपके कभी कभी मन में सवाल आता होगा ना, ये कैसे बना है, ये शुरू में तो नहीं होगा ना, मतलब या होगा या पहले से ऐसा ही था या बाद में बना था, क्या था, ये सारा पुराना हमें इसमें देखना है। ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ओशन और कंटिनेंट ये वाला जो हमारा चैप्टर है इसमें हमें देखना है। और कहा गया इसमें हमें टोटल कितने लेक्चर देखने हैं, ये तीन और दो पाँच, नहीं एक्चुअली ये चार चार लेक्चर में हमें इसको खत्म करना है। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले, देखो distribution of ocean and continent, हम इसको नेक्स्ट स्टोरी के तहत सुनेंगे, मतलब सुनेंगे नहीं एक्चुअली स्टोरी के तहत देखेंगे। इसमें हमें तीन चीज़ें देखनी है मुख्य तौर पे, distribution of ocean and continent, ये वाला जो चैप्टर है तीन नंबर का Geomorphology का, उसमें हमें मुख्यतः तीन चीज़ें देखनी है। एक है कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी, दूसरी है सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी, तीसरी है प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी। अब ये जो प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी ये बहुत इंपॉर्टेंट है, समझिए आप। ये दो थ्योरी है, इसमें थोड़ी थोड़ी चीज़ें हाथ लगी थी, बाद में इन दोनों को मिला के तीसरी बनी थी। अब ये क्या था, क्या हाथ लगा था, क्या थ्योरी थी, इसको हमें एकदम डिटेल में देखना है।
एक साइंटिस्ट था, ये रात में सोया हुआ था, इसको अचानक सवाल आ गया एक, एक उसके मन में सवाल आया। हम ये जो पूरा चैप्टर इसको स्टोरी वाइज देखने वाले हैं। इसके मन में ये सवाल आया कि दुनिया कैसे बनी थी, दुनिया कैसे बनी थी मतलब, मतलब ये ओशन कंटिनेंट ये सारी चीज़ें कैसे बनी थी, शुरू में तो हुआ नहीं ना, बाद में ये कैसे सारी चीज़ें इमर्ज होके आई थी और कंटिनेंट कैसे बना था, ओशन कैसे बना था, ये उसके मन में सवाल आया। और उसके मन में कब सवाल आया, 1915 में, समझ गए, 1915 में एक्चुअली उससे, उससे पहले आया था। और वो बंदे का नाम था अल्फ्रेड वेगनर। अल्फ्रेड वेगनर नाम का एक बंदा था, उसको ये सवाल आया रात में सोने के बाद कि भाई साहब ये दुनिया कैसे बनी थी, इसमें ओशन कैसे थे, कंटिनेंट कैसे बने थे, शुरू में तो सारे सारी चीज़ें नहीं होंगी, फिर बाद में कैसे बने थे, समझ गए आप। तो फिर इसने क्या किया, ये गया बाद में लाइब्रेरी में जाके बैठा, किताबें खोली, इस पन्ने खोले, सब कुछ सब पढ़ लिया, इसको सारी चीज़ें मिली कि एशिया यहाँ पे, नॉर्थ अमेरिका यहाँ पे, साउथ अमेरिका यहाँ पे, सारा चीज़ मिली, बट इसको एक ही चीज़ नहीं मिली, ये सारी चीज़ें बनी कैसी थी, ये उसको मिला ही नहीं। फिर इसने क्या किया, इसका नाम क्या था, अल्फ, देखो यहाँ पे इसका नाम है अल्फ्रेड वेगनर। फिर इसने काफ़ी रिसर्च किया, काफ़ी रिसर्च किया, ये लाइब्रेरी में बैठा रहा, इसने समय रखा, किताबें पढ़ी, सब पढ़ा, और इसने फिर बाद में इसको पता चला गया, इसने काफ़ी रिसर्च के बाद इसने एक थ्योरी को सामने रखा, सबके सामने रखा। वो थ्योरी का नाम था continental drift theory. Continental drift theory, इस थ्योरी का मतलब क्या था, इसने ये बोला था कि ये हमारे जो कंटिनेंट है सारे के सारे कंटिनेंट और ये जो ओशन है, ये एक टाइम पे ना, ये, मतलब अभी जहाँ पे, जैसे अभी यहाँ पे एशिया है, या उसके बाद यहाँ पे नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, यहाँ पे एशिया, यहाँ पे यूरोप है, उसके बाद यहाँ पे ये ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पे अंटार्कटिका है, यहाँ पे अफ्रीका है। तो इसने बोला कि एक टाइम जो था उस टाइम पे ये सारे के सारे जो कंटिनेंट और ये जो ओशन है अभी की, वो अभी के जैसे नहीं थे, ये अलग अलग थी। और उसने क्या बोला, कैसे थे ये, ये पूरा एक ही पार्ट था, मतलब ये जो सारे कंटिनेंट है हमारे अभी North America, South America, Asia, Africa, Asia, Africa, Europe, Antarctica, ये जो सारे हमारे सात कंटिनेंट है ना, एक टाइम ऐसा था कि एक ज्वाइन थी और उस टाइम पे इसको बोला जाता था पेंजिया। बाद में इसके दो टुकड़े हो गए, बाद में ये दो टुकड़े में बढ़ गया और एक का ऊपर वाला का जो पार्ट था उसको बोला गया लोरेशिया और नीचे वाले को पार्ट में बोला गया गोंडवाना। और बाद में और इसके टुकड़े टुकड़े और ये अलग अलग जगह गए। और फिर बाद में अभी जो हमारे North America, South America, Africa, Asia सारा है ना, अभी का जो मॉडर्न वर्ल्ड है ये ऐसे बना है, समझ गए आप। मतलब आप सोचो एक बंदा सामने आ रहा है सबके सामने और वो लोगों को बोल रहा है कि अभी का जो हमारा अलग अलग जो हमारे कंटिनेंट है, ये एक टाइम ऐसा था कि ये सारे जो कंटिनेंट है ये एक ही एक ही पार्ट थे, एक ही लैंड मास था बहुत बड़ा, उसका नाम पेंजिया था। बाद में इसके दो टुकड़े हो गए, एक का नाम होगा लोरेशिया, एक का नाम होगा गोंडवाना। और अभी उसके बाद ये और इनके टुकड़े हो गए और ये अभी का जो हमारा कंटिनेंट जैसा दुनिया है मॉडर्न वर्ल्ड ऐसा बना हुआ है। ये बात कही थी अल्फ्रेड वेगनर ने उसके एक थ्योरी में, उसका नाम था कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी, जो कि वो 1915 में लेके आया था। अब लोगों ने उसको पूछा कि भाई साहब आप तो सही तो बोल रहे हो, बट आप कुछ प्रूफ तो दो। चलो मान लिया कि आपकी जो बात है वो सही है कि सारे सारे अभी ये तो हम तो पहली चीज़ ये मानते ही नहीं कि ये सारे कंटेंट अलग अलग जो है वो एक टाइम पे एक जगह थे और बाद में ये दूर कैसे हो गए, फिर बीच में समंदर कैसे आ गए। तो आप, आप जो बोल रहे हो चलो ठीक है, आप मान भी लिया, आप सही बोल रहे हो, बट आप प्रूफ दो आप। तो उसने क्या प्रूफ दिया बताया क्या, इसने ऐसा प्रूफ दिया कि ये जो कोस्ट लाइन है अलग अलग, ये देखो यहाँ पे इसने ऐसा प्रूफ दिया कि देखो यहाँ पे जो कोस्ट लाइन है अलग अलग, जो यहाँ पे देखो ये अफ्रीका, ये इसको देखो, ये यहाँ पे अगर ज्वाइन किया जाए तो एक पैच बनता है। मतलब इसने बोला कि अगर सारे जो अभी कंटिनेंट है इनकी अगर कोस्ट लाइन को देखा जाए और इनको ज्वाइन करवाया जाए तो ऐसा शेप बनता है जो मैं बोल रहा हूँ, समझ रहे। इसने ऐसा बोला कि सारे जो ये कोस्ट लाइन है वो मैचिंग, कोस्ट लाइन झिकझैक तरीके से मैच हो रही, ये कुछ ने रीज़न दिया। दूसरा था लोगों ने बोला भाई साहब कोइंसिडेंस भी तो हो सकता है। दूसरा रीज़न दिया डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फॉसिल, ये बोला अलग अलग जो जानवर मरे पुराने ज़माने में उनका अगर आप जो एक्सकेवेशन किया जाता है ज़मीन के अंदर, गड़े हुए मुर्दे उखाड़े जाते हैं, मतलब जानवर वानवर जो चीज़ें बड़े बड़े फॉरेस्ट वगैरह, उसका अगर देखा जाए केमिकल प्रॉपर्टी, वो तो जैसे नॉर्थ अमेरिका तो का एशिया से मिल रहा है, एशिया का अफ्रीका से मिल रहा है, इसका मतलब ये एक ही थे पहले। तो लोगों ने बोला ये भी कोइंसिडेंस हो सकता है। इसने बोला एज ऑफ रॉक निकाल के दिखाओ, देखो आप अलग अलग जो जगह है अलग अलग कंटिनेंट है उसके रॉक की जो एज है ये भी एक जैसी है। तो लोगों ने बोला ऐसा भी तो हो सकता है कि हर मतलब साथ में सारे के सारे जो ये क्या बोलते हैं इसको, सारे के सारे जो कंटिनेंट थे एक साथ ही उनका जन्म हुआ हो और साथ में एक जैसी रॉक हो। फिर उसने बोला कि पहले कैमलेटिक जो एविडेंसेस है, मतलब जैसे कि जो इंडिया है, इंडिया का जो ऊपर वाला जो पार्ट है हिमालय और ऑस्ट्रेलिया है, उसका जो वेदर है वो मैच करता है क्लाइमेट। तो लोगों ने बोला ये कैसे मतलब समझ रहे तो फिर पूरा इंडिया का क्यों मैच नहीं करता, एक जगह क्यों क्यों मैच कर रहा है? तो ये भी नहीं बोला। उसने कुछ बॉटनिकल एविडेंसेस दिए, इसने बोला कुछ ट्रीज वगैरह जो है वो भी मैच करती है अलग अलग जगहों की। तो लोगों ने बोला ये भी तो कोइंसिडेंस हो सकता है। तो इस तरीके से इसकी जो इसको लोगों ने बेवकूफ़ बनाया। इसका लोगों ने बोला भाई साहब तू जो बोल रहा है कि ये सारे कंटेंट अलग अलग जो है वो एक टाइम पे एक ही पार्ट, एक ही जगह का पार्ट थे, ये चीज़ पे हम भरोसा नहीं करते, तो फेंक रहा है तू चल भाड़ में जा, समझ रहे? लोगों ने इसको बेवकूफ़ बनाया। तो इसकी जो थ्योरी शुरू में तो मान ली गई, बाद में इसकी थ्योरी को इसको डिस मतलब इसकी थ्योरी को रिजेक्ट किया गया, समझ गए आप। इसकी थ्योरी क्या थी, कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी। अब आपके मन में सवाल आया होगा कि इसकी थ्योरी सही थी या गलत थी। इसकी थ्योरी सही थी। इसने ये जो बोला था ना, ये जो चीज़ बोली थी ना इसने कि अलग पहले क्या था, ये जो अलग अलग कंटिनेंट हमारे पहले ये एक ही पार्ट मतलब एक ही था, अलग अलग कंटिनेंट जो है ये ज्वाइन थे और एक ही बड़ा लैंड मास था, उसका नाम पेंजिया था। बाद में इसके दो टुकड़े हुए, एक ऊपर वाले का नाम लोरेशिया, नीचे वाले का नाम गोंडवाना था। और बाद में अभी हमारा जो मॉडर्न वर्ल्ड है ऐसे बना है, ये वापस इसका डिसइंटीग्रेशन हुआ। तो इसने जो चीज़ कही थी ना, ये बात सही कही थी इसने, बट मैटर ये हो गया ये सही से सही ढंग से ना इसको प्रूव नहीं कर पाया। इसके पास जो एविडेंस थे ना वो एविडेंस खोखले थे, वो बिलीव करने लायक नहीं थी। तो इसका जो एविडेंस थे ये लोगों को कन्विंस नहीं कर पाया, इसलिए इसकी थ्योरी को रिजेक्ट किया गया, समझ गए आप। तो अभी यहाँ तक समझ गए ना आप कि एक अल्फ्रेड वेगनर नाम का आदमी था, ये रात में सोया हुआ था, उसको सपना आया कि ये अलग अलग कंटिनेंट और ओशन ये कैसे बने थे। इसने फिर रिसर्च करना स्टार्ट कर दिया, इसने काफ़ी रिसर्च किया। उसके बाद इसको इसका इसने अपनी एक थ्योरी सामने रखी, उसका नाम था कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी। उसके हिसाब से सारे के सारे जो कंटिनेंट है एक ही लैंडमास का पार्ट थे, उसका नाम पेंजिया था, बाद में उसका लोरेशिया और गोंडवाना में दो पार्ट में टुकड़े हो गए और बाद में ऐसा हमारा मॉडर्न वर्ल्ड बना है। इसने ऐसा बोला, पर इसकी थ्योरी को बाद में लोगों ने रिजेक्ट कर दिया। यहाँ तक क्लियर है, आगे चलते हैं। अब ये क्वेश्चन एक आता है आपको कि इंडिया जो है ना वो कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी के अकॉर्डिंग इंडिया किस किसका पार्ट है, मतलब ये लॉरेशिया का पार्ट है या गोंडवाना का पार्ट है। तो इंडिया गोंडवाना का पार्ट है, इसको याद रखो आप, इंडिया गोंडवाना का पार्ट है, समझ गए। आगे चलते हैं, यहाँ पे भी देख लिया। आगे क्या है, कन्वेक्शनल करंट थ्योरी। देखो कन्वेक्शनल करंट थ्योरी क्या थी, अब ये जो अल्फ्रेड वेगनर था ये कब था, 1915 में आया था, इसके नाम थी कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी थी इसकी 1915 में। अब बाद में क्या हुआ, लोगों ने इसको बेवकूफ़ बना दिया। बाद में एक बंदा था जिसका नाम था अल्थर होम्स, इसने ना इसने उसको सीरियसली लिया। इसने बोला जो अल्फ्रेड वेगनर जो वो चीज़ बोल रहा है, भले इसके पास प्रूफ नहीं हो, पर बंदे के बात में दम है, ये कुछ बोल रहा है उसको में कुछ सेंस है। तो इसने क्या कर दिया, इसने उस पर रिसर्च करना स्टार्ट कर दिया। इसने बोला चलो ये तो बात कर रहा है कि कंटिनेंट और ओशन एक जगह से दूसरी जगह घूमते हैं, पर इसके पीछे कुछ कुछ तो लॉजिक होगा, कुछ तो लॉजिक होगा इसके पीछे। फिर इसने क्या कर दिया, इसने एक थ्योरी स्टार्ट कर दी और इसने बोला जैसे हमने शुरू में देखा था ना पहले वाले लेक्चर में इंटीरियर ऑफ द अर्थ, उसमें हमने क्या देखा था, अर्थ के इंटीरियर में कोर होती है, उसके बाद मेंटल होता है और उसके बाद क्रस्ट होती है। तो ये अल्फ्रेड जो अल्थर होम्स जो था ना, इसने 1930 में ऐसा एक डिस्कवरी की, इसने एक ऐसी थ्योरी लेके आया जिसका नाम था कन्वेक्शनल करंट थ्योरी। और उसके अकॉर्डिंग इसने बोला ये जो बीच वाला पार्ट था ना मेंटल, अपर मेंटल जो होता है ना, जिसको एस्थेनोस्फीयर भी बोलते हैं हम, अपर मेंटल में कुछ कांड होता है, मतलब उसमें ना कुछ रेडियो एक्टिविटी, रेडियो एक्टिव एलिमेंट होते हैं, जिसके वजह से अंदर अर्थ के अंदर, अर्थ का हमने चार पार्ट तीन पार्ट में डिवाइड किया था, क्रस्ट, मेंटल और कोर। उसमें upper core, lower core, upper mantle, lower mantle और ये क्रस्ट था। तो ये जो अपर मेंटल है जिसको हम बोलते हैं एस्थेनोस्फीयर, ये जो अपर मेंटल है ना, इसके अंदर कुछ radio active radio active elements होते हैं, जिसकी वजह से ना वो गर्म हो जाते हैं और एक टाइम के बाद ये बाहर आने की कोशिश करते हैं और ये अर्थ को ब्रेक कर देते हैं और वहाँ से बाहर आते हैं और ये अर्थ के अंदर ऐसे ये घूमते रहते हैं। समझ गए क्या मतलब? अर्थ के अंदर ना प्लेट नाम की कोई चीज़ होती, प्लेट नाम के इसने तो कुछ वहाँ पे ऐसा कुछ डिस्क्रिप्शन दिया था, बस इसने ये बोला था कि जो जो अर्थ के जो मेंटल है, जो एस्थेनोस्फीयर है, अपर मेंटल जो है, इसके ये ना इसके अंदर कुछ केमिकल लोचा होता है, केमिकल रिएक्टिविटी होती है, उसके वजह से यहाँ पे प्रेशर बहुत बढ़ जाता है, टेम्परेचर बढ़ जाता है और उस उसके वजह से ये जो है ना, ये यहाँ पे जो मैटर ये ऐसे घूमता रहता है ऑपोजिट डायरेक्शन में और एक जगह ब्रेक हो जाता है और वहाँ से कुछ समझ रहे मैटर बाहर निकलता है और ये घूमता रहता है। इसकी वजह से ऐसा हो सकता है कि ये जो लैंड मास है, जैसे ये देखो ये पहले क्या होगा, ये दो लैंड मास यहाँ पे चिपका होगा, बट अल्थर होम्स क्या बोल रहे हैं, एस्थेनोस्फीयर में यहाँ पे ऐसे प्लेट नाम की कोई चीज़ होती है और ये घूमती रहती है ऐसे अपोजिट डायरेक्शन, इसकी वजह से क्या होता है, ये ये यहाँ पे खिसकता रहता है, ये यहाँ पे खिसकता रहता है। तो अल्थर होम्स ने ये बोला कि कन्वेक्शन करंट थ्योरी नाम की एक थ्योरी है, उसके अकॉर्डिंग कि अर्थ का जो लैंड मास है वो एक जगह से दूसरी जगह घूमता रहता है, ये इसको बोलना था। और इसी की वजह से ये घूमता रहता है, इसकी वजह से कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी ये जो बोल रहा है ये सच बात हो सकती है। इसने जो बोला था ना कि घूमता है, बात तो सही घूमता है, पर टेक्निकल रीजन क्या है, कैसे घूमता है, ऐसा घूमता हुआ है। ये किसने बोला था, कन्वेक्शन करंट थ्योरी अल्थर होम्स ने बोला था, समझ गए। तो हमने यहाँ पे दो चीज़ें देखी, कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी देखी जो अल्फ्रेड वेगनर ने बोली थी, उसमें उसने बोला था कि सारी दुनिया एक ही पार्ट था पहले, उसका नाम पेंजिया है, और बाद में ये उसके बाद दो पार्ट दो टुकड़े हो गए थे, और लोरेशिया गोंडवाना और मॉडर्न वर्ल्ड हमारा ऐसा बना था। उसके बाद अल्थर होम्स ने 1930 में ये डिस्कवर की कन्वेक्शन करंट थ्योरी। उसने बोला अर्थ का जो मेंटल होता है, जो दो नंबर की लेयर होती है, इसके अंदर कुछ रेडियो एक्टिविटी होती है, उसके वजह से जो प्लेट्स होती है वो अपोजिट डायरेक्शन में घूमती रहती है और ऊपर वाला जो स्ट्रक्चर है उसके वजह से वो खिसकता है, समझ गए आप। देखो यहाँ पे ये ऊपर वाला जो स्ट्रक्चर है ये नीचे घूमेगी तो ये ऊपर वाला मैटर भी घूमेगा, इसके वजह से एक लैंड मास एक दूसरे लैंड मास से दूर जाएगा। और जो अल्फ्रेड वेगनर बोल रहा है कि ये जो सारे के सारे लैंड मास एक टाइम पे एक, एक ही थे और बाद में ये दूर दूर चले गए, ये बात सही हो सकती है। ऐसा किसने बोला था, अल्थर होम्स ने बोला था। बाद में आते हैं सी फ्लोर थ्योरी। बाद में ये जो हैरी हेज और रॉबर्ट डायस, ये दो साइंटिस्ट थे, ये भी रात में सोए हुए थे। इनको भी एक बार सपना आया। इनको सपना क्या आया कि ये जो दुनिया है इसमें दुनिया में ओशन और कंटिनेंट कैसे बने थे। इन्होंने भी दूसरे दिन लाइब्रेरी ज्वाइन कर दी, इन्होंने भी पेपर पढ़े, रिसर्च पेपर पढ़े, सारे चीज़ पढ़ी। फिर इनको पता चला कि हमारे जैसे दो पागल और होके गए, एक का नाम है अल्फ्रेड वेगनर, एक का नाम है अल्थर होम्स। इन्होंने भी इसी चीज़ पर रिसर्च किया है। तो इन्होंने उनकी किताबें सारी उठ, उठाई, सारा उस पर रिसर्च किया, पढ़ाई की, और फिर इनको पूरा पूरा मैटर क्या है इनको पता चल गया। इनको पता चल गया कि कांड क्या है, समझ गए। और वो क्या था पता है क्या, वो क्या बोला है, कमेंट क्या है, सर फास्ट हो रहा है, ओके थोड़ा स्पीड स्लो कर देते। ये जो हैरी हेस और रॉबर्ट डाइस, इन्होंने क्या कर दिया, इन्होंने ये जो था सी फ्लोर स्प्रेडिंग, इसमें इन्होंने क्या बोला था, मेंटल में अपर मेंटल घूमता रहता है और उसमें कनेक्शन करंट होते हैं। कन्वेक्शन करंट मतलब क्या, अपर मेंटल में ये जो चीज़ है, मतलब क्रस्ट के नीचे मेंटल में कन्वेक्शन करंट नाम की चीज़ होती है, मतलब कुछ प्लेट टाइप की चीज़ होती है, ये अपोजिशन डायरेक्ट, अपोजिट डायरेक्शन में घूमती रहती है। ऐसा किसने बोला था, ऐसे अल्थर होम्स ने बोला था उसके इस कन्वेक्शन करंट थियरी में। इन्होंने उसी चीज़ को उठाया और इन्होंने बोला कि अंदर क्या होता है, diversion of plate, diversion plate मतलब क्या, ये प्लेट होते हैं नीचे मेंटल में और एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में ये घूमते रहते हैं, डाइवर्ट होते रहते हैं। उसके वजह से क्या होता है, अंदर ना बहुत रेडियो एक्टिविटी कुछ मैटर होता है, केमिकल मतलब वहाँ पे रेडियो एक्टिविटी होती है अंदर, टेम्परेचर बढ़ता है, प्रेशर बढ़ता है, उसके वजह से कन्वेक्शन करंट ये मूव करने लगते हैं, ये जो प्लेट्स है ये अपोजिट डायरेक्शन मूव करने लगती है और अर्थ का जो क्रस्ट है एक जगह उसको वो क्रैक कर देती है, अर्थ के क्रस्ट को एक जगह वो क्रैक कर देती है और अंदर से बेसल्टिक इरप्शन, अंदर से लावा बाहर आता है, समझ गए। और वो लावा पूरा का पूरा एक जगह इकट्ठा हो जाता है और उसकी जो रीच मतलब लाइन है वो बहुत बड़ी होती है। मतलब आप सोचो अर्थ के ऊपर जो सरफेस होगा वहाँ पे बहुत दूर तक ऐसा अंदर अंदर जो सरफेस होगा उसके नीचे दो चार हज़ार किलोमीटर नीचे वहाँ पे एक मैन ये होगा, मेंटल होगा, दो चार हज़ार नहीं सात सौ किलोमीटर तक होता है, दो सौ से लेकर सात सौ किलोमीटर तक उसके अंदर प्लेट होती है और वो प्लेट एक दूसरे अपोजिशन डायरेक्शन, अपोजिट डायरेक्शन में घूमती है और अर्थ का जो क्रस्ट है वो उसके वजह से ब्रेक हो जाता है क्योंकि अंदर से मलिदा बाहर निकलता है और वो पूरा फैल जाता है और वो जो फैलता है लावा उसको बोलते हैं मिड ओशनिक रिज, अगर वो लावा समंदर के अंदर घूमता है तो। अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, ये देखो इनका बोलना क्या है कि ये जो देखो इसके अंदर नीचे प्लेट है, इसके नीचे प्लेट है, ये अपोजिशन डायरेक्ट में घूमी, इसके वजह से यहाँ से ये ब्रेक हो गया अर्थ का क्रस्ट और वहाँ से लावा बाहर आया और एक बार आया वापस दूसरी बार आया, तो देखो एक बार जब आया था तो एक ही लाइन होगी यहाँ पे, फिर दूसरी बार आया ये अलग अलग यहाँ पे एक हिस्सा गया, ये यहाँ पे खिसता गया, तीसरी बार आया ये यहाँ पे खिसता गया, ये यहाँ पे खिसता गया, ऐसा पूरा मैटर चलता रहता है समंदर के अंदर। अभी ये लैंड मास की उन्होंने बात नहीं की थी, इन्होंने बस बोला था किसने, हैरी हेट्स और डाइट्स ने, इन्होंने अपनी ओशन फ्लोर मैपिंग की जब हुई थी उस, उन्होंने ऐसा बोला था सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी में इन्होंने बोला था कि एक मिड ओशनिक रिज नाम की चीज़ होती है। वो मिड ओशनिक रिज नाम की चीज़ ऐसे होती है कि जो समंदर होता है उसके नीचे जो ओशन ओशनिक प्लेट्स होती है वो एक दूसरे से दूर जाती है, उसके वजह से अर्थ का क्रस्ट ब्रेक हो जाता है और अंदर से लावा बाहर आता है और वो समंदर के अंदर पूरा फैल जाता है और उससे एक रिज बनती है, रिज, और उस रिज को बोला जाता है मिड ओशनिक रिज। यहाँ तक क्लियर है, समझ गए। और ऐसी जो एक देखो, और ये, ये जो है यहाँ पे देखो, ये अर्थ का ओशन का इंटीरियर है, उसके अंदर देखो यहाँ पे रिज, रिज भी होगी, मिड ओशन की रिज भी होगी। उसके बाद यहाँ पे देखो ये सी माउंट होते हैं, समंदर के अंदर जो होते हैं ये अंदर नीचे माउंट ये, उसके बाद आइलैंड होते हैं, ऐसी काफ़ी चीज़ें होती है। आगे हमें देखनी कंटिनेंटल शेल्फ, कंटिनेंटल स्लोप, पर वहाँ पे ना ट्रेंचेस होते हैं। तो इन्होंने क्या बोला कि ऐसी मिड ओशन रिज होती है, उसके नीचे से कुछ मैटर ऊपर निकलता है, लावा वगैरह, ऐसा फैलता रहता है, फैलता रहता है। और एक साल हो गया, वापस दूसरे साल वापस मिड ओशन रिज बाहर आई, वापस इरप्शन हुआ, ऐसे तीन चार साल। एक टाइम ऐसा आएगा मिलियंस ऑफ ईयर जब होते ना, तो बार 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 जब लावा बाहर आता है तो पहले वाला लावा साइड में जाता है, साइड में आता है। एक टाइम ऐसा आता है वो लावा जाके ट्रेंच में जाके गिर जाता है, मतलब वहाँ पे नीचे चला जाता है। अब ट्रेंच क्या होती है, जहाँ पे कंटिनेंट है ना, यहाँ पे कंटिनेंट है, यहाँ पे लैंडमास है और ओशन है, उसके साइड में ना यहाँ पे एक ट्रेंच बहुत बड़ी मतलब खाई होती है, इसको ट्रेंच बोला जाता है। ऐसे क्वेश्चन आता है आपको कि पैसिफिक ओशन में सबसे डीपेस्ट ट्रेंच कौन सी, तो मराना ट्रेंच है। अटलांटिक ओशन में सबसे डीपेस्ट ट्रेंच कौन सी, तो ये क्या है, प्यूर्टो रिचो, सॉरी प्यूर्टो रिको ट्रेंच है, प्यूर्टो रिको ट्रेंच है। उसके बाद ओशन, इंडियन ओशन जो है उसमें सबसे नीचे वाले ट्रेंच कौन सी, उसको बोलते हैं डायमंड ट्रेंच। समझ गया आप? तो ऐसे तीन ट्रेंच तीन ओशन में इस पे क्वेश्चन आता है। तो ये देखो मराना ट्रेंच यहाँ पे ना, ये मराना यहाँ पे देखो, यहाँ पे मराना ट्रेंच है, समझ गया। ये ओशन इंडियन ओशन में, सॉरी पैसिफिक ओशन में, ये देखो ये पैसिफिक ओशन यहाँ पे, यहाँ पे भी पैसिफिक ओशन है, ये डीपेस्ट ट्रेंच है वहाँ पे मराना आइलैंड के पास है। उसके बाद डायमंड ट्रेंच है ये इंडियन ओशन में, ये देखो यहाँ पे कहाँ गया वो डायमंड ट्रेंच है, ये हमारा इंडिया यहाँ पे इंडियन ओशन में। उसके बाद तीसरी ट्रेंच कौन सी है, ये नहीं तीसरी तो बाकी यहाँ पे दी हुई, समझ गए आप। ये सारी चीज़ें मैंने नोट्स में दी, आप इसको नोट्स में पढ़ सकते हो। समझ रहे हैं ना हम क्या सोच रहे हैं, हम क्या पढ़ रहे हैं। तो ये आज के लेक्चर में बस हम इतना ही देखा। देखो दो चीज़ें देखनी है हमें, वापस मैं आपको बताता हूँ हमने क्या क्या देखा। हमने दो चीज़ें देखी। सबसे पहले क्या थी, कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी। उसमें हमने क्या देखा, उसमें हमने ये देखा कि अल्फ्रेड वेगनर नाम का एक आदमी था, इसने उसको ये सवाल आया कि ओशन और कंटिनेंट कैसे बने थे। फिर इसने एक थ्योरी अपनी सबके सामने रखी। इसने बोला कि सारे सारे जो लैंडमास थे, ये एक टाइम ऐसा था कि एक ही जगह थे, एक ही एक ही जगह थे, एक ही मतलब एक ही लैंडमास थे। बाद में इसका डिफ्रेंशिएट हुआ, ये दो टुकड़े में बढ़ गए और बाद में अब छोटे छोटे टुकड़े में बढ़ गए जो अभी हमारे कंटेंट है इस तरीके से बने। इसने बात जो कही थी सही कही थी, पर इसके पास सही से प्रूफ नहीं थे। बाद में जो अल्थर होम्स नाम का दूसरा साइंटिस्ट है, इसने बोला कि अर्थ का जो मेंटल होता है उसमें कन्वेक्शन करंट होते हैं, मतलब उसमें प्लेट नाम की चीज़ होती है जो अपोजिट डायरेक्शन में घूमती है, उसकी वजह से वो ऊपर के क्रस्ट को ब्रेक कर सकती है। उसके बाद जो हाइलाइट्स और डाइट्स, इन्होंने उसी चीज़ को उठाया और इन्होंने बोला समंदर के अंदर जो प्लेट्स होती है ओशनिक प्लेट्स, ये डाइवर्ज करती है, उसकी वजह से अर्थ का जो क्रस्ट है वो ब्रेक हो जाता है समंदर वाला, और वहाँ से जो लावा बाहर आता है और वो लावा पूरा फैल जाता है और उसको बोलते हैं मिड ओशनिक रिज। और ऐसे काफ़ी बार लावा आता है तो पहले वाला लावा साइड में जाके दोनों साइड में दा, दापे जाके जाके ऐसे मिलियंस ऑफ ईयर के बाद वो जाके ट्रेंच में जाके गिर जाता है। समझ गए आप। आज के लेक्चर में बस हमारा Geography का इतना ही हमें देखना था, कंटिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी और सी फ्लोर स्प्रेडिंग। नेक्स्ट लेक्चर में हम प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी देखेंगे और इसमें हम बेसिक बेसिक चीज़ें देखने वाले हैं। आज का जो देखा ना ऊपर ऊपर देखा, और नेक्स्ट लेक्चर में हम उसको और बेसिक में देखने वाले हैं और Geography में, और फिर इसको हम एकदम सही से कंप्लीट करेंगे। मतलब प्लेट जो मिड प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी ये जब खत्म हो जाएंगी तो आपको पूरा पता चल जाएगा कि हमारे दुनिया में जो ओशन और कंटिनेंट है ये कैसे बने थे। समझ रहे हैं ना आप।
तो ये आप ये आपको मतलब इसमें इसमें जो चीज़ बोली गई ये सच है। इसमें जो चीज़ बोली गई ना कि हमारा जो ओशन और कंटिनेंट है एक टाइम पे एक जगह एक लैंड मास का पार्ट नहीं थी, ये चीज़ सच है। मतलब अभी जो इंडिया नॉर्थ अमेरिका ये जो एक जगह है ना, इंडिया पहले यहाँ पे नहीं था, एशिया का पार्ट नहीं था, नीचे था, ऑस्ट्रेलिया के पास ऊपर आया था। तो ये हम आगे आगे लेक्चर में हम देखेंगे, समझ गए आप। तो चलो आगे देखते हैं, अभी History का देखते हैं। अब History में हमने प्रीवियस लेक्चर में क्या देखा था, प्रीवियस लेक्चर में हमने pre historic sorry pre Mauryan age हमें खत्म किया था। उसके बाद मौर्यन एज हमने स्टार्ट कर दिया था और लास्ट वाले लेक्चर में हमने ये जो चंद्रगुप्त मौर्य, उसके बाद बिंदुसारा उसका बेटा, उसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य सॉरी चाणक्य, ये तीन चीज़ें हमने देखी थी। हमने ये देखा था कि जो एक बार वापस हम थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड एक बार रिवाइज करते हैं। हमने History में क्या देखा था, हमने एक चीज़ देखी थी कि जो बुद्धिज्म हो गया था, खत्म हो गया था बुद्धिज्म जैनिज्म और वैदिक एज जब खत्म हो गए थे, तो जब सिक्स कितना सिक्स हंड्रेड बी सी छः सौ जब बी सी आई थी ना, उस टाइम पे जनपदा और महाजनपदा नाम की चीज़ थी। ऐसे सोलह महाजनपदा थे, उनके बीच में राइवलरी थी, दुश्मनी थी, एक दूसरे से सारे लड़ते थे। बाद में सुप्रीमेसी हासिल की मगध ने। मगध एक महाजनपदा था, उसने बाकी अंगा फुंगा सबको हरा दिया और खुद एक एम्पायर बन गया। तो मगध क्या हो गया, राज्य बन गया। मगध एक टाइप का मतलब देश टाइप बन गया मगध। और वहाँ पे अलग अलग डायनेस्टी आ गई। तो सबसे पहले जो डायनेस्टी वहाँ पे थी वो थी हरंका डायनेस्टी। उसका पहला जो राजा था वो था बिंदु क्या नाम बिम्बिसारा। उसके बाद उसका बेटा था अजातशत्रु, उसके बाद उसका बेटा था उदयन। अब उदयन के बाद ऐसे दो चार और राजा आए थे, वो इतने पॉपुलर नहीं थे। एक टाइम क्या हुआ, एक काशी का जो वाइसरॉय था उसने इसको टपका दिया लास्ट वाले को और वो खुद राजा बन गया, उसका नाम था सिसुंगा। फिर क्या आ गई, सिसुंगा डायनेस्टी आई, उसमें दो राजा थे, एक था सिसुंगा, दूसरा था काल अशोका। समझ गए आप। अब ये जो अजातशत्रु था इसने बुद्धिस्ट की फर्स्ट काउंसिल का गठन किया था, सिसुंग ये जो कालाशोका था उसने दूसरी बुद्धिस्ट काउंसिल का गठन किया था। और बाद में काल अशोका को और एक दूसरे आदमी ने टपका दिया और फिर वो राजा बन गया और उनकी डायनेस्टी आई। वो जिसने कालाशोका को टपकाया था उसका नाम था महापद्मानंदा। और फिर का नंदा डायनेस्टी आई और उसके बाद उसका दूसरा बेटा आया, उस, मतलब उसका बेटा आया धनानंदा। तो महापद्मानंदा और धनानंदा इन्होंने कौन सी डायनेस्टी थी यहाँ पे, नंदा डायनेस्टी। तो ऐसे हमने मगध एम्पायर में शुरू में देखा था तीन डायनेस्टी थी, हरंका डायनेस्टी, दूसरी थी सिसुंगा डायनेस्टी और तीसरी थी नंदा डायनेस्टी। उसके बाद ये जो धनानंदा था लास्ट वाला, इसको टपकाया किसने, चंद्रगुप्त मौर्य जो था उसने टपकाया with the help of Chanakya. और उसके बाद ये डायनेस्टी खत्म हो गई और नई डायनेस्टी आई मगध एम्पायर में जिसका नाम था मौर्य डायनेस्टी। समझ गई। और ये हमारे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब मौर्य डायनेस्टी में क्या हुआ था, ये धनानंदा जो लास्ट वाला जो था धनानंदा, धनानंदा को किसने हराया था, चंद्रगुप्त मौर्य ने हराया था। वो कैसे था क्या था हमने लास्ट लेक्चर में एकदम डिटेल में देखा था, आप इसको जिसने देखा नहीं है वो कल की रिवीजन वाली लेक्चर देख ली। उसके बाद आज का जो लेक्चर है उसमें हमें ये देखना है कि हमने वो तो देख लिया, चंद्रगुप्त मौर्य देख लिया, बिंदुसारा देख लिया और चाणक्य भी देख लिया। अब सबसे इंपॉर्टेंट जो हमारा हीरो है एशियन History का वो है अशोका। वो अशोका को हमें आज के लेक्चर में देखना है। और अशोका इतना इंटरेस्टिंग आपको बताता हूँ, मतलब समझ रहे, इसको जब मैंने फर्स्ट टाइम पढ़ा था मैं एकदम कातिल हो गया था इसका, मतलब प्यार में पड़ गया था इसके। अब देखो इसमें हमें अशोका का देखना है। हम अशोका का एकदम शुरू से देखते हैं। अशोका जो था ना, ये ये जो बिम्बिसारा है, बिम्बिसारा का दूसरी औरत का मतलब दूसरी बीबी का लड़का था, समझ गए। बिम्बिसारा जो था, चाणक्य का जो लड़का था बिम्बिसारा, इसकी पहली बीबी थी, उसको दो चार लड़के थे, और दूसरी बीबी थी, इसका लड़का था अशोका। अब जैसे कि आपको पता होगा, जो नॉमिनी मतलब नॉमिनेशन होता है, बाप के बाद राजा कौन बनेगा, वो होता है पहली बीबी का जो बड़ा लड़का होगा वो राजा होता है। बट ये जो पहले ये थे, ये इतने काबिल नहीं थे और ये बहुत कुछ ज़्यादा ही काबिल था अशोका। बट फिर भी इन दोनों के मतलब ये जो इसके सौतेले भाई, इसके और इसके काफ़ी झगड़े होते थे। और बिम्बिसारा इसको बहुत, इससे मतलब ये बहुत गुस्सेल टाइप का था, ये कभी किसी का कुछ भी कर सकता था, इसलिए बिम्बिसारा इससे डरता था, इसलिए डरता था मतलब इसका बाप इससे मतलब ये बाप को लगता था ये समझ रहे का शॉर्ट टेम्पर है, कुछ भी इसको इनको मारना दे, इसलिए इसको ना उज्जैन का इन्होंने इसके बाप ने बिम्बिसारा ने अशोका को उज्जैन का ये बना दिया था, क्या बोलते हैं इसको, वाइसराय बना दिया था, वहाँ पे भेज दिया था उज्जैन का गवर्नर। और वहाँ पे उज्जैन के सारा का सारा उज्जैन का जो कारोबार है वो ये देखता था, समझ रहे ना आप। तो बाद में क्या हुआ, ऐसे कुछ सरकमटेंसेस आए कि इसने अपने भाइयों को मार दिया और फिर ये राजा बना था। वो क्या था, वो क्या था, वो हमें सारा आगे देखना है, समझ गए। ये हमने थोड़ा साउथ के मूवीज़ की तरह बैकग्राउंड देख लिया, अब हमें एकदम एक्चुअल स्टोरी से देखते हैं, शुरू से देखते हैं एकदम। क्या देखो, अशोका क्या था, बिंदुसारा और शुभंद्रगी, शुभंद्रगी, शु सॉरी क्या है, सुभाद्रंगी, सुभाद्रंगी एक सुभाद्रंगी और बिंदुसारा, इन दोनों का बेटा था। सुभाद्रंगी दो नंबर की वाइफ थी किसकी, बिंदुसारा की, और ये पोता था किसका, चंद्रगुप्त मौर्य का। अब इसका और एक नाम है, क्या है, देवनामपिया और प्रियादासी, ये इसका नाम है किसका, अशोका का संस्कृत में। और इसको इंडिया का one of the greatest emperor बोला जाता है। मतलब हिंदुस्तान में जितने बड़े बड़े एम्परर होके चले गए, वो जितने बड़े बड़े राजा होके गए, जैसे छत्रपति शिवाजी, अशोका, उस क्या नाम अकबर, वैसे दुनिया अब तक दुनिया में जितने बड़े बड़े राजा होके गए हिंदुस्तान में, उसमें सबसे वन ऑफ द मतलब उसमें भी जितने होके गए बड़े बढ़िया, उसमें वन ऑफ ये भी था, इसका भी नाम उसमें दर्ज है अशोका का। इसका जन्म हुआ था तीन सौ चार बीसी में, तीन सौ चार बीसी में इसका जन्म हुआ था। और इसका कार्यकाल जब था ये दो सौ अड़सठ से लेके तीन सौ सॉरी, दो सौ थर्टी टू तक ये राजा था, इतने साल तक ये राजा था, समझ गया। आगे देखते हैं इसका जो ही sorry his given name was the Ashoka, but he assume the title of ये क्या है, Devanampiya Priya Piyadasi, which means believed of the god. मतलब जो भगवान में बिलीव करता है वो, ये छोड़ो इतना कुछ काम का नहीं है, बस इतना याद रखो कि इसका जो नाम था वो देवनाम्पिया एंड प्रियासी भी इसका नाम था। बाद में अब अर्ली लाइफ हुआ क्या, शुरू में क्या हुआ, अशोका राजा कैसे बना वो हमें देखना है। अशोका का जो एम्पायर था ना वो अफगानिस्तान से लेके वेस्ट में कहाँ तक, बांग्लादेश में ईस्ट में था। देखो अभी का जो बांग्लादेश है ईस्ट, यहाँ से लेके अफगानिस्तान यहाँ तक, यहाँ तक इसका राज्य था। इसने सारे इंडिया को कवर किया था, बस केरला और तमिलनाडु और श्रीलंका छोड़ के, इतना पार्ट छोड़ के सबसे बड़ा मतलब अशोका के बाद अकबर का थोड़ा इससे भी थोड़ा कम था, इतना बड़ा एम्पायर था अकबर का भी। अशोका का जितना एम्पायर जो था ना वो अब तक उतना एम्पायर इंडिया में किसी का नहीं था। मतलब अशोका ने जहाँ जहाँ तक राज किया था पूरे इंडिया में, जितना टेरिटरी, जितना लैंड उसके राज्य के अंडर कवर में था, मतलब जब वो राजा था पाटलिपुत्र में मगध का, तब उसके राज्य में जितना बड़ा लैंड था, जहाँ तक उसकी जुडिक्शन थी, वहाँ तक वो किसी भी किसी बाद में किसी भी राजा के उतना लैंड नहीं जीत सका।
मतलब अशोका मरने के बाद इंडिया में दूसरा ऐसा कोई राजा ही नहीं पैदा हुआ जिसने इतना बड़ा लैंड अपने जो कार्यकाल में, अपने कार्यकाल में इतना बड़ा लैंड अपने एम्पायर में मर्ज किया हो। समझ गए आप। उसके बाद उसने काफ़ी मिनी इडिक्स, अशोका ने काफ़ी इडिक्स बनाए। इडिक्स मतलब क्या, इसने पिलर बनाए काफ़ी, मतलब उस पिलर में काफ़ी चीज़ें ली, वो आगे देखते क्या होता है इडिक्स, समझ गए। अशोका जब राजा था तो क्वेश्चन आएगा उस टाइम पे कैपिटल क्या था, उस टाइम पे कैपिटल था पाटलिपुत्र और तक्षशिला और उज्जैन। उज्जैन जो जहाँ पे वो गवर्नर था, और तक्षशिला यहाँ पे देखो ये तक्षशिला है और यहाँ पे ये उज्जैन है, ये इनकी ना प्रोविजनल कैपिटल्स थी, मतलब क्या वो स्टेट लेवल की जो कैपिटल होती वो, और पाटलिपुत्र यहाँ पे, यहाँ पे इसका क्या था, ये उनकी हेडक्वार्टर था, इनका कैपिटल था। मतलब जब अशोका राजा था उस टाइम पे पाटलिपुत्र जो है अभी का पटना जो है बिहार का, वहाँ से ये पूरा इंडिया चलाया जाता था। मतलब अशोका का जन्म है वो कहाँ पे हुआ था, पाटलिपुत्र में, पटना में। मतलब अशोका अगर टेक्निकली बोला जाए अशोका बिहारी था, मतलब अभी जो पटना है वो बिहार में ना, तो अशोका उस टाइम पे बिहार में पैदा हुआ था, तो अशोका उस टाइम पे बिहारी था। और पाटलिपुत्र जो है पटना, वो पटना से पूरा हिंदुस्तान चलाया जाता था। पूरा हिंदुस्तान का जो पॉलिटिकल, सोशो पॉलिटिकल जो था सारे चीज़ें डिसीजन, वो सारे के सारे पटना से लिए जाते थे। अब आप समझ रहे। उसके बाद आगे ये देखो अशोका, ये देखो ये पूरा यहाँ से ये इतना छोड़ के ना ये पूरा का पूरा जो है देखो यहाँ पे ये पूरा पूरा उसके कार्यकाल मतलब इसका ऋण था, इसका राज्य यहाँ पे था, समझ गए आप। आगे देखते हैं आगे क्या है, राइज टू पावर। अब अशोका राजा कैसे बना था वो हमें देखना है। अशोका राजा कैसे बना, देखो Ashoka was not the eldest son of Bindusara, जैसे मैंने इससे पहले आपको बताया ये सबसे बड़ा बेटा नहीं था। और जो ये जो कल्चर होता है हमारा यहाँ पे क्या होता है कि बाप के बाद बड़ा बेटा ही राजा बनता था। हमारे यहाँ मतलब जो जो भी राजा वाजा होते थे, हम इससे पहले हमने जो देखा तो बड़ा बेटा जो होता है वो बाप के पास राजा बनता था। अब ये ना ये बिंदुसारा जो था उसको Bindusara wanted his elder son Susima, Susima नाम का एक लड़का था इसका, बड़ी बीबी का बड़ा लड़का था। अश बिंदुसारा जो अशोका का डैड हुई उसको लगता था कि ये भाई साहब उसका जो बड़ा बेटा है वो राजा बनी। बट अशोका जो था ना वो बहुत ही स्मार्ट था, मतलब ये मिलिट्री और वेपन के बारे में बहुत ज़्यादा ट्रेन था। इसके पास एडमिनिस्ट्रेशन के सबसे बढ़िया एडमिनिस्ट्रेटर था, मतलब बहुत स्किल थे इसके पास उस टाइम पे ना। ये इसको बोला जाता है इसने इतना बढ़िया एडमिनिस्ट्रेशन किया था। बाद में भी जब ये चंड अशोक से अच्छा अशोक बना था ना उस टाइम पे भी इसने काफ़ी अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन किया था। तो इसके पास ना एडमिनिस्ट्रेशन के बहुत अच्छे स्किल थे। ये ट्रेन था मिलिट्री एंड वेपन्स के, मतलब वो सारी चीज़ें जो है इसके बाद क्या जब कब ये जब गवर्नर ऑफ उज्जैन था, ये उज्जैन का जब गवर्नर था ना तो इसने काफ़ी लड़े लड़ी थी, जीती थी। इसको काफ़ी राजा के पास जो क्वालिटी होनी चाहिए थी ये इस सारी क्वालिटी इसके पास थी। अब क्या हुआ था जब इसका डैडू चल बसे थे दो सौ बहत्तर बीसी में, इसके अशोका के जो फादर थे बिंदुसारा ये मर गए। उसके बाद अशोका ने क्या किया, बाप के जो मिनिस्टर थे ना उस मिनिस्टर की हेल्प ली और पूरा जो पावर है वो अपने कब्जे में ले लिया। कैसे ले लिया, इसने क्या कर दिया, इसने जो सारे के सारे अपने भाई ना सबको मारवा दिया, समझ रहे। और ये इतना बैड टेम्पर था, रूथलेस था, वेरी क्रूअल, मतलब ये शैतान था डायरेक्ट। शुरू में जब ये राजा बना था ना ये पूरा शैतान था, इसने अपने भाइयों को मरवा दिया था, समझ रहे, इतना डेंजर था। अब इसमें क्या है पता नहीं, एक पिक्चर आई थी इसके ऊपर जो मैंने सारी सारी इमेज डाली ना यहाँ पे, ये कहाँ से एक मूवीज है अशोका, उससे एक बार मैं एक बार चार्जिंग को लगाता हूँ लैपटॉप।
ये अशोका की एक मूवी आई थी, उससे मैंने ये इमेज ली और उसमें दिखाया गया है कि ये जो टेम्प बैड टेम्पर क्यों बना था, रूथलेस क्यों बना था, क्योंकि उसमें ऐसा दिखाया गया कि इसका ना जब ये उज्जैन का राजा था उसके बाद इसका झगड़ा हुआ, मतलब ये स्टोरी पता नहीं सच है झूठ है, मैं जैसे आपको बताता हूँ ताकि आपको स्टोरी की वजह से क्या होता है सारी सारी चीज़ें ना याद रहती सही से। देखो ये जो है क्या बोलते हैं इसको, अशोका का उज्जैन में जब था ये, तब ये उसके बाद घर आया था और घर में क्या होगा, इसके बाप के साथ झगड़े हो गए। तो बाप ने इसकी माँ को बुलाया और बोला आप अपने तू अपने बेटे को वश में कर, कंट्रोल में कर, ये कुछ ज़्यादा ही समझ रहेगा शैतानी कर रहा है। तो माँ ने क्या कर लिया, माँ ने मौन रख लिया। माँ ने बोला मैं मौन पे जा रही हूँ। तो बेटा बोला क्यों, मतलब अशोका बोला क्यों, बोले तू मेरी बात नहीं सुनता तो बात करके फ़ायदा क्या, तो मैं आजीवन मौन रहने का मतलब मैंने नीचे किया है। तो ये बोला बता तू मैं क्या तेरे लिए क्या करूँ, तो माँ बोली तू राज्य छोड़ के चला जा। तो ये ना वहाँ से कलिंगा, इनका ना शायद कलिंगा एक महाजनपद था, जैसे मैंने मैंने बताया ना आपको सोलह महाजनपद थे, उसमें से एक था कलिंग। अब ये इनका ना पड़ोस वाला राज्य था और इनका दुश्मन राज्य था ये शुरू में, नहीं बाद में दुश्मन बना था, शुरू में तो कुछ इनका कुछ ऐसा कुछ था नहीं। तो यहाँ पे ये एक साधारण आदमी जाके बना, मतलब साधारण जो मनुष्य होता है उस तरह का जीवन यहाँ पे उसने वहाँ पे जीवन यापन किया, मतलब ये वहाँ पे जाके नॉर्मल आदमी की तरह रहने लगा। इसने उनको पता ही नहीं कि मैं अशोका हूँ। तब उसको ना एक, एक लौंडी से प्यार हो गया था वहाँ पे, एक लड़की से, जो कि कलिंगा की ये राजकन्या थी, बट उसके बाप का मतलब उसका जो डैडू था उसका सिया सिंहासन किसने हड़प लिया था और वो वहाँ से भाग गई थी, उसको मारने के लिए लोग आने वाले थे, उसकी इसकी मुलाकात होती है। अभी ये मैं पिक्चर की स्टोरी बता रहा हूँ क्या बकवास चल रही है, पर चलो आपको स्टोरी बताता हूँ ताकि सबका सब याद रह जाए। तो यहाँ पे उसको उसके इसको उससे प्यार हो गया, ये बाद में अपने घर पे आ गया। ये जब वापस गया तो पता चला उसको मरवा दिया किसने, इसको ऐसा पता चला कि उसकी मौत हो गई, किसने उसको मर्डर कर दिया। उसके बाद ये ऐसा बैड टेम्पर हो गया था, ऐसा उस मूवी में दिखा है। अब पता नहीं सच है झूठे, आपको मैंने जैसे आपके साथ शेयर किया। तो ये बहुत रूथलेस था, बहुत ही क्रूअल था, इतना खतरनाक था। उसने क्या कर दिया पता है आपको, उसने एक टॉर्चर चेंबर बनाया था, मतलब जो प्रिजनर होते थे ना कैदी, जैसे आप इसने अभी कुछ लड़ाई लड़ी और इसने सबको हरा दिया और लड़ाई में हरा दिया तो हम क्या करते नॉर्मली क्या होते हैं, कोई भी राजा होता था वो जिसको हरा दिया था उसको बाद में ना जेल में डाला जाता था, उसको जेल करवा दी जाती थी। अशोका इतना खतरनाक था, इसने ये जेल के ये जेल मतलब ये बोलता था इतनी आसान मौत नहीं देंगे हम। ये इसने टॉर्चर चेंबर खोले थे, इसने टॉर्चर करने के लिए बड़े बड़े ना हाउसेस खोले थे। ये जो प्रिजनर होते थे ना उनको टॉर्चर करवा करवा के मरवा देता था ये, मतलब जो कैदी होते थे ना इनको डेली टॉर्चर करवा देता था, उनको सुई नुकाता था और ऐसे मरवा देता था। इसलिए इसको ना उस टाइम पे सब बोलते थे चंड अशोक बोलते थे, मतलब चंड अशोक, क्रूअल अशोक, सबसे मतलब सब बेकार आदमी इसको बोला जाता था। और once he become the king he started expanding his empire. जब ये राजा बना ना, इसने खतरनाक तरीके से सबको साम दाम दंड भेद सारा स्ट्रैटेजी यूज करके इसने ना लोगों को मरवाने की कोशिश की और मतलब सबको टपकाया और इसने अपना एम्पायर बढ़ाया। इतना बढ़ाया कि आपको दिखाया ना मैंने, इतना बड़ा एम्पायर इसके पास था। और सबसे खतरनाक जो इसका वार हुआ था वो कलिंगा के साथ वार हुआ था, जहाँ पे गया था ना शुरू में, इसकी जो माशुका थी जिसको टपकाया था वहाँ पे, ऐसा उस मूवी में दिखाया है, पता नहीं सच है झूठे। तो वहाँ पे कलिंगा के साथ इसमें वार हुआ था, उसको बोला जाता बैटल ऑफ कलिंगा, जो दो सौ पैंसठ बीसी में हुई थी। समझ गए। यहाँ पे देखो ऐसा बोला जाता है कि अभी भी ये जो कलिंगा है ना जहाँ पे वार हुआ था, अभी भी यहाँ पे जब नीचे मतलब ज़मीन को खोदा जाता है ना, वहाँ से तलवारें वलवारें निकलती, मतलब वहाँ से हथियार निकलती, इतना खतरनाक ये वार था, कलिंगा वार था। तो इसने क्या हुआ था उस टाइम पे, इसने इत, वहाँ पे इतने लोग मर गए थे। देखो बैटल ऑफ कलिंगा दो सौ बासठ बीसी में हुई थी और इतने वहाँ पे लोग मर गए थे कि ऐसा बोला जाता है कि जब बैटल हो गई थी ना, जब वहाँ बैटल, इसको एक्चुअली अशोक को ना दुख नाम की चीज़ ही पता नहीं थी, इसको पेन ही पता नहीं था। ये राजघराने में जन्म जन्मा था और ये पहले भले ये कलिंगा में घुमा हो, पर इसको ना मौत का खौफ क्या है वो नहीं पता था, ये डरता नहीं था किसी चीज़ से। जब कलिंगा ने इसने इसने इतने लोगों को, लाखों लोगों को मरवा दिया ना, तो ये बाद में ना वहाँ पे गया था, उस जब वार हुआ तो वहाँ पे गया थी। और जब इसने देखा कि किसी का हाथ कटा हुआ है, किसी का सर कटा हुआ है, कोई आदमी पानी मांग रहा है, ये उसको पानी पिलाने गया। फिर बाद में लोग उस वो लोग मर, वो आदमी मर गया, पर इससे इसके हाथ से उसने पानी नहीं पिया, ऐसा उस मूवी में भी दिखा है। तो एक्चुअली ये उस वो जो सदमा था, इसको इतना सदमा लग गया, उसको लगा कि मैं कितना बुरा इंसान हूँ, मैंने कितने लोगों की जान गंवा दी बस मेरे ईगो के चक्कर में, समझ गया आप। और उस टाइम पे यहाँ पे ये एकदम मतलब रो पड़ा, इसको लगा कि मैं बहुत ही बुरा आदमी हूँ, मेरे ईगो के चक्कर में बहुत लोगों की जान चली गई, समझ गए। हंड्रेड ऑफ जो थाउजेंड ऑफ लोग हैं, लाखों लोग हैं, हज़ारों लोग हैं, वो मेरे वजह से मर गए। और ये, ये झंड हो गया, ये एकदम डिप्रेशन में चला गया और ये घर आ गया। और फिर इसको लगा कि मैं बहुत ही बेकार आदमी हूँ, इसने उस टाइम शपथ ली कि मैं आज के बाद ज़िंदगी में कभी वायलेंस नहीं करूँगा, समझ रहे। हॉरर ऑफ वार डिस्टर्ब, वो जो खौफ था ना वार का, ये इस उसने इसको इतना डिस्टर्ब कर दिया कि उसने डिसाइड किया कि मैं शन, मतलब शन मतलब क्या, अवॉइड, वायलेंस को अवॉइड कर दूंगा रेस्ट ऑफ लाइफ, मैं पूरी ज़िंदगी भर कभी वायलेंस नहीं करूँगा। और इसने बुद्धिज्म को अडॉप्ट कर लिया, समझ गया। बुद्धा के बारे में हमने जो पढ़ा था, अच्छी अच्छी बात है, बुद्धिज्म मतलब कितनी सही चीज़ है, तो इतना सही था बुद्धिज्म मतलब इतनी बढ़िया चीज़ है कि मैं जब पढ़-, पढ़ाने के लिए प्रिपेयर कर रहा था, मुझे भी एक टाइम पे लगा था कि यार क्यों ना बुद्धिज्म को अडॉप्ट किया जाए। तो ये इसने क्या कर दिया अशोका ने, अशोका ने फिर बुद्धिज्म को अडॉप्ट कर दिया। इन टू, अ, क्या दो सौ तिरसठ बीसी में, दो सौ तिरसठ बीसी में ये बुद्धिज्म को इसने अडॉप्ट कर दिया। और बाद में क्या हो गया फिर ये, ये धर्म अशोका बन गया चंड अशोका से। इसको शुरू में चंड अशोका बोला जाता था ना, बाद में इसको फिर धर्म अशोका बोला गया, समझ गया आप। और फिर ये बुद्धिज्म में चल गया। और कहाँ से ये हमें पता कैसे चला, जो उसकी रॉक एडिक्ट है ना, एडिक्ट मतलब क्या, वहाँ पे लिखा पट्टी जो तेरह नंबर की रॉक जो पत्थर पे लिखा गया है अशोका के बारे में उस टाइम पे, जो अभी भी हमें मतलब हमें मिला है, उसमें ना कलिंगा वार के बारे में लिखा गया है, क्लियर इमेज ऑफ माइंड, मतलब कलिंगा वार क्या हुआ था, उसके बाद उस कलिंगा वार ने अशोका को पर्सनली कैसे कन्वर्ट कर दिया था, वो सारी चीज़ें ना ये तेरह नंबर के जो रॉक एडिक्ट है अशोका की उसमें लिखा गया है। तो समझ गए आप। तो ये इतना खतरनाक आदमी जिसने टॉर्चर चैम्बर खोले थे लोगों को, मतलब जो कैदी है उसको इतने आसान मौत क्यों दे, उसको तड़पा तड़पा के मारा जाए, इतना खतरनाक सोचने वाला आदमी बाद में उस वार से वो इतना डिस्टर्ब हो गया था पर्सनली कि उसने बुद्धिज्म में कन्वर्ट कर दिया और आजीवन उसने वायलेंस को त्याग दिया, समझ गए। यहाँ तक आपने अब क्वेश्चन इस पे क्या क्या आ सकते हैं, देखो सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, ये जो अशोका था वो उसके जो अलग अलग जो उस, मतलब उसका जब डैडो का एम्पायर था ना पाटलिपुत्र में मगध, उसमें अलग अलग जो तक्षशिला का गौ, मतलब तक्षशिला अलग अलग उनके प्रांत थे। तो अशोका शुरू में कौन से प्रांत का गवर्नर था, तो ये उज्जैन का गवर्नर था। बाद में अशोका राजा कब बना, इस पे क्वेश्चन आ सकता है, समझ गए। बैटल ऑफ कलिंगा किससे रिलेटेड है, अशोका से रिलेटेड है। बैटल ऑफ कलिंगा किसने फॉट की थी, अशोका ने फॉट की थी। बैटल ऑफ कलिंगा कौन सी ईयर में फॉट की थी, दो सौ बासठ, मतलब दो सौ कितना, two hundred sixty five एक मिनट, 265 बीसी में इसको फोर्ट किया गया था। उसके बाद अशोका ने बुद्धिज्म में कन्वर्ट कब हुआ था, समझ गए क्या, कौन से बैटल की वजह से हुआ था, ये भी क्वेश्चन आ सकता है। कब हुआ था, दो सौ तिरसठ बीसी में हुआ था। कौन से धर्म में हुआ था, बुद्धिज्म में हुआ था। ये कौन से कितने नंबर के रॉक एडिक्ट में मिला है कलिंगा के बारे के बारे में, तो तेरह नंबर में मिला है। ऐसे सारे क्वेश्चन आ सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे देखो, अशोका ने ना थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल, हमने देखा ना पहली बुद्धिस्ट काउंसिल थी वो जो अजातशत्रु था ना जिसने बाप को टपकाया था, बाप को टपकाया था हरंका डायनेस्टी का, उसने अपने जो बिम्बिसारा बाप था उसको टपका के ये राजा बना था। उसने पहली बुद्धिस्ट काउंसिल का गठन किया था 483 बीसी में। दूसरी बुद्धिस्ट काउंसिल का गठन इसने राजगृह में की थी। दूसरी बुद्धिस्ट काउंसिल काउंसिल का गठन काला अशोका ने किया था, कहाँ पे, वैशाली पे। वैसे तीसरी बुद्धिस्ट काउंसिल का गठन अशोका ने किया था, ये हमारा वाला अशोका। और उसने कहाँ पे किया था, वो वो की थी कहाँ पे, पाटलिपुत्र में। कब, दो सौ पचास बीसी में। तो तीसरी बुद्धिस्ट काउंसिल का गठन किसने किया था, अशोका ने किया था। कहाँ पे किया था, पाटलिपुत्र में किया था। कब किया था, दो सौ पचास बीसी में किया था। और वो जो बुद्धिस्ट काउंसिल थे उसको प्रिसाइड किसने किया था, वो जो मोंक्स था उसका नाम था मोंगलीपुट्ट तिस्सा। मोंगलीपुट्ट तिस्सा जो था वो अशोका का गुरु था, इसने अशोका को हेल्प की थी बुद्धिज्म में कन्वर्ट होने में, इसने सारे बुद्धिज्म का ज्ञान उसको दिया था। और जो तीसरी बुद्धिस्ट काउंसिल थी उसको प्रिसाइड मतलब वो अध्यक्ष जो था वो इसने भला स्पॉन्सर वांसर राजा अशोका था उसने किया था, बट उसको प्रिसाइड किसने किया था, मोंगलीपुट्टा तिस्सा ने किया था। इस पे क्वेश्चन आ सकता है, समझ गए। उसके बाद जब अशोका बुद्धिज्म में कन्वर्ट हुआ, अशोका ने ना पूरा बुद्धिज्म को देखो यहाँ से पाटलिपुत्र से पूरे आप श्रीलंका में भेजा, चाइना में भेजा, कोरिया, जापान, जापान सब हर सारे जगह भेजा, समझ गए। सारा जो बुद्धिज्म आप देखते हो ना, ये ये अशोका का बुद्धिज्म, अशोका के वजह से बुद्धिज्म का बहुत स्प्रेड हुआ है पूरे दुनिया में, समझ गए। इसने अपनी बेटी जो थी और बेटा, इसकी बेटी थी उसका नाम था, क्या नाम था, महिंद्रा बेटे का नाम था और बेटे का नाम था संघमित्रा। इनको दोनों को श्रीलंका भेजा था बुद्धिज्म का प्रचार मतलब स्प्रेड करने के लिए। और इसने मोस्ट ऑफ एडिक्स जो मतलब अशोका के बारे में जो एडिक्स लिखी गई सारी पाली और मोस्ट ऑफ जो है वो पाली और पंकृत सॉरी पाली और प्रकृत में लिखी गई, ब्राह्मी स्क्रिप्ट में, समझ गए। सम कुछ खारिस्तो स्क्रिप्ट, खारिस्त्रो और अरबिक स्क्रिप्ट में भी लिखी गई। इसको आगे मैं आपको बताता हूँ। सारी चीज़ें पिलर में सारी चीज़ें लिखी जाती थी, समझ गए। महिंद्रा और संघमित्रा थे, इन्होंने बुद्धिज्म का प्रचार किया था। कहाँ पे, ये लड़का और लड़की थी अशोका के, श्रीलंका में गए थे। उसके बाद आगे आगे कहाँ पे हमने आगे क्या देखना है हमें, sources and information of sources and information of Ashoka. Ashoka के बारे में तब कैसे पता चला, सबसे पहले क्या बुद्धिस्ट सोर्सेज जो है उससे हमें पता चला, बाद में अशोका एडिक्स। अभी जॉन हमने इसके बारे में जेम्स ये प्रिंस पी इसके बारे में हमें पढ़ा था। ये ना एक मतलब ये था, इसको ना काफ़ी चीज़ें इंटरेस्ट है ऐसे चीज़ों में, जो पुरानी चीज़ें ना इसको खोजता था और उससे स्टडी करता था। तो इसने काफ़ी अशोका के पिलर के जो अलग अलग पिलर्स थे उसको ढूंढने में इसने भी काफ़ी मतलब इसको मिले थे काफ़ी पिलर्स, उससे हमें सारी चीज़ें पता चली थी बुद्धिस्ट सोर्सेस और अशोका के एडिक्स से। अब अशोका की एडिक्स मतलब क्या, देखो ये जो पिलर है ना यहाँ पे लिखा होता है पिलर पे सारी चीज़ें, जैसे यहाँ पे लिखा होगा कि कलिंगा वार हुआ था, फिर ये अशोका ने यहाँ पे ये किया था, इतने लोगों को मरवाया था, फिर बाद में अशोका को पता चला कि हमने गलत किया, फिर बाद में क्या हुआ, फिर बाद गलत किया ऐसा पता चला, फिर बाद में अशोका को दुख हुआ, फिर उसने बुद्धिज्म में कन्वर्ट किया, ऐसे ऐसी चीज़ें लिखी हुई। तो इस तरीके से हमें पता चला। हमें कैसे पता चला कि अशोका चंड था या कैसा था? तो ऐसे अलग अलग जो उसके जो इडिक्स थे अलग अलग वहाँ पे जगह पे लिखा लिखा हुआ था, और फिर उस तरीके से हमें ये चीज़ें पता चली थी, समझ गए। तो वो तीन चीज़ें तरीके से पता चली थी। उसकी इंस्क्रिप्शन मतलब क्या, लिखा पट्टी कहाँ कहाँ लिखी थी, अशोका पिलर्स पे लिखी थी। पिलर मतलब कौन सा वाला, ये वाला देखो, ये अशोक स्तंभ जो टाइप की जो थी उस, उस पर। दूसरा क्या था, रॉक एडिक्ट्स, मतलब बड़े बड़े पत्थरों पे लिखा हुआ था, बड़े बड़े, समझ रहे क्या, माइनर और मेजर, बड़े पत्थर पे लिखा था, छोटे पत्थर पे लिखा था, इस तरीके से हमें पता। अब अशोक के टाइम पे लैंग्वेज कौन सी यूज की जाती थी, देखो मगधी लैंग्वेज। मगधी लैंग्वेज मतलब क्या, ये जो मगध एरिया है ना, जैसे अभी अभी का जो बिहार है वहाँ पे वो पहले मगध एम्पायर था, तो वो मगधी लैंग्वेज होती थी, समझ गए। ईस्टर्न पार्ट ऑफ एम्पायर जो था वो मगधी लैंग्वेज थी, जिसको इन ब्राह्मणी स्क्रिप्ट में लिखा जाता था उसको। ब्राह्मणी स्क्रिप्ट मतलब क्या होता है, जैसे मैंने इससे पहले मैंने आपको बताया, वापस बताता हूँ। अब मैं किस लैंग्वेज में बा, बात कर रहा हूँ, मैं हिंदी में बात कर रहा हूँ, और अगर इसको लैंग्वेज कौन सी है, लैंग्वेज तो हिंदी, पर अगर इसको इंग्लिश स्क्रिप्ट में लिखना है तो कैसे लिखेंगे हम। अब मैं बोल रहा हूँ, ये देखो यमी, मैं बोल रहा हूँ, तो ये स्क्रिप्ट हो गई, ये कौन सी स्क्रिप्ट हो गई, इंग्लिश। और लैंग्वेज कौन सी है, लैंग्वेज तो हिंदी, बात तो हिंदी में कर रहा है। तो उस टाइम पे बोलने वाली लैंग्वेज थी मगधी, पर स्क्रिप्ट कौन सी थी, ब्राह्मणी स्क्रिप्ट थी। तो Magadh is a dialect of Prakrit found in Magadha, समझ गए क्या। तो अशोका के टाइम पे जो स्क्रिप्ट लिखी जाती थी कौन सी लैंग्वेज में लिखी जाती थी, ब्राह्मणी लैंग्वेज में लिखी जाती थी ईस्टर्न पार्ट में। और वेस्टर्न पार्ट में जो मौर्य एम्पायर उसमें प्राकृत लिखी जाती थी, और जो कि प्राकृत लैंग्वेज में बोला जाता था सारे सारा, जो कि खारोष्ठी स्क्रिप्ट में लिखा जाता था। खारोष्ठी मतलब कौन सी, जो लेफ्ट टू राइट लिखा जाता है यहाँ से उल्टा, और जो ये ब्राह्मणी स्क्रिप्ट वो राइट टू लेफ्ट लिखी जाती, समझ गया आप। तो इस तरीके से हमने ये भी देख लिया। बाद में अशोक के डेथ बाद क्या हुआ, अशोक जब लगभग चालीस साल तक राजा था। बाद में क्या हुआ, अशोक के डेथ डेथ के बाद उनका जो एम्पायर था ना, ये पूरा इंडिया अफगानिस्तान से लेकर यहाँ पे बांग्लादेश से नीचे तक, वो दो पार्ट में डिवाइड हो गए। कौन से दो पार्ट में, एक तो ईस्टर्न पार्ट और वेस्टर्न पार्ट। इस तरीके से दो पार्ट में इंडिया जो है, इधर ईस्टर्न, इधर वेस्टर्न पार्ट और इधर ईस्टर्न पार्ट में उसका पूरा पूरा जो है वो एम्पायर डिवाइड हो गया। उसके जो ग्रैंड सन थे, समझ गए, एक ने ईस्टर्न पार्ट को पकड़ लिया, दूसरे ने कौन सा वेस्टर्न पार्ट को पकड़ लिया, और जो उसका जो एम्पायर है वो दो कितना हो गया, the size of empire was दो सौ पैंसठ बीसी में उसका साइज जो एम्पायर का बहुत बड़ा था। बाद में क्या होता आपको बता दो, यहाँ पे नहीं लिखा हुआ, बाद में बता दो। बाद में क्या हुआ था पता है क्या, अशोका जो था, अशोका ने क्या कर दिया था, अशोका ने शपथ ली थी कुछ भी हो जाए मैं वार वोर कुछ लड़ूंगा नहीं, मैं किसी को मारूंगा नहीं, कुछ भी नहीं करूंगा, ऐसा अशोका ने बोला था। फिर बाद में क्या हुआ, बाद में ना लोगों को पता चल गया कि कुछ भी अशोका ऐसा नहीं कि उसके टाइम पे आक्रमण नहीं हुआ, बाद में भी अशोका पे बहुत आक्रमण हुई थी, वो लोगों को पकड़ता था, मार मार मतलब जो ना उनको मारता नहीं था, कुछ भी नहीं करता था, बाद में छोड़ देता था। तो इसके वजह से क्या हो गया, लोगों में एक मैसेज चला गया, लोगों में ये मैसेज चला गया कि कुछ भी हो जाए अशोका हमें मारेगा नहीं, अशोका वायलेंस नहीं करेगा, समझ गए आप। तो फिर फिर क्या हुआ, जब तक अशोका था तब तक अशोका को लोग मानने वाले बहुत लोग थे ना, तो क्योंकि अशोका ने इतना बड़ा चंड अशोक से वो धर्माशोक हो गया था, तो उसकी एकदम भगवान टाइम इमेज हो गई थी उस टाइम पे, तो उसके कार्यकाल में तो ज़्यादा कुछ अटैक हुए नहीं। पर जैसे अशोक चला गया ना, तो अशोका ने बोला था मैं जाने के बाद भी कोई वायलेंस नहीं करेगा, कोई लड़ाई वड़ाई करेंगे नहीं। बट आस पड़ोस के जो राजा थे, मतलब जो किंगडम थे, उनको लगा पता चल गया कि अशोका हमें कुछ नहीं करेगा, अशोका ना हमें मारेगा ना कुछ भी नहीं करेगा। तो इसकी वजह से क्या हो गया, वो लोग अशोका का जो एम्पायर है मगध एम्पायर, वो हमें कुछ नहीं करेगा, इसके वजह से उनके वहाँ पे अटैक हो गया और उसका जो एम्पायर है वो थोड़े बाद अशोका के जाने के बाद पचास साल बाद वो पूरा जो एम्पायर वो पूरा डिसइंटीग्रेट हो गया। मगध एम्पायर जो है वो मगध डायनेस्टी जो है, सॉरी जो मौर्य डायनेस्टी मगध एम्पायर में वो खत्म हो गई थी, समझ गया, बाद में ऐसा हो गया था। तो इस तरीके से आज का जो हमारा लेक्चर था उस लेक्चर में हमने मौर्यन जो था उसको ख़त्म कर लिया। कल के लेक्चर में हमने चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसारा और चाणक्य उसको देखा। आज के लेक्चर में हमने अशोका को पूरा देख लिया। तो आज का जो हमारा जो एशियन History का जो टॉपिक था द मौर्यंस, इसको हमने यहाँ पे ख़त्म कर लिया। आगे चलते हैं, आगे कौन सा अभी हमें देखना है, Polity का रिवीजन देखना है। कल के लेक्चर में हमने Polity में क्या देखा था, कल के लेक्चर में हमने Polity में देखा था फंडामेंटल, क्या देखा था, फंडामेंटल ड्यूटीज देखा था। और परसों के लेक्चर में हमने फंडामेंटल राइट्स देखे, नहीं डीपीएसपी देखा था, और उससे पहले हम फंडामेंटल राइट्स देखे थे देखे थे। तो आज का जो लेक्चर हमारा इसका Polity का, उसमें हमें क्या देखना है, उसमें हमें देखना है आज के लेक्चर में अमेंडमेंट इन कॉन्स्टिट्यूशन। हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें अमेंडमेंट क्या होती है, पहले तो हमें मैं आपको ये बताऊंगा कि अमेंडमेंट चीज़ क्या होती है, उसके बाद अमेंडमेंट कैसे की जाती है वो बताऊंगा। समझ गए, कहाँ गया वो, हो गया। जो प्रीवियस लेक्चर था कहाँ पे, ये प्रीवियस लेक्चर तक हमें देखो यहाँ पे देखा था, ये हम हमारा फंड पहला जो यूनिट है फंडामेंटल कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेमवर्क, वो Indian Polity में हम हमारा पहला यूनिट देख रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क, उसमें हमने इतने चैप्टर देखने थे, ये नौ चैप्टर तक हमने कल के लेक्चर में देख लिया था। आज का जो लेक्चर है उसमें हमें अमेंडमेंट इन कॉन्स्टिट्यूशन देखना है। अब अमेंडमेंट क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। अमेंडमेंट मतलब क्या, देखो हमारा जो संविधान बना था वो कब बना था, वो जो कैबिनेट मिशन प्लान था उसके तहत 1946 में चालू हो गया था। वो नौ नवंबर 1946 में उसका पहली मीटिंग हुई थी, उसके बाद चालू हुआ था। और वो छब्बीस नवंबर दो उन्नीस सौ मतलब उनचास नाइनटीन फोर्टी नाइन में, कब, छब्बीस नवंबर, तब ये खत्म पूरा हो गया था। और इसको अडॉप्ट कब किया गया था, अडॉप्ट किया गया था छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, समझ गए आप। अब ये कॉन्स्टिट्यूशन बन गया, अब कॉन्स्टिट्यूशन एक बार तो बन गया, पर उसमें जो सारी चीज़ें लिखी थी तो हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर थे, जो संविधान निर्माता थे ना, उनको एक चीज़ पता चला गई थी कि हम अब जो चीज़ें डाल रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, अभी का जो सोशल पॉलिटिकल जो कल्चर है, मतलब जो स्टेटस हमारे देश का सोशल पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल जो कंडीशन है अभी हमारे देश की, उसके हिसाब से अभी का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो बहुत सही है। बट कल दस साल बाद, बीस साल बाद, पचास साल बाद ऐसा भी हो सकता है कि हम हमने अभी जो चीज़ें लिखी ये इरेलीवेंट हो जाए, इसको हमें हटाने की ज़रूरत पड़ जाए, या टाइम के साथ साथ ऐसा भी चीज़ हो सकती है कि हमें कॉन्स्टिट्यूशन में और भी चीज़ें डालने की ज़रूरत पड़ जाए। तो उस केस में क्या करेंगे, तो उस केस में हमें क्या करना है, हमें अभी का जो कॉन्स्टिट्यूशन बना है उसको हमें अमेंड करने की प्रोविजन डालनी पड़ेगी। अमेंड मतलब क्या कि इसमें कुछ चेंज आप अल्टर कर सकते हो, कुछ चीज़ें एडिशन कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, मॉडिफाई कर सकते हो। तो हमारे संविधान को बाद में फ्यूचर में हमारी जो जनरेशन है इंडिया की, उनको उस संविधान को चेंज करने के, अल्टर करने की अगर ज़रूरत महसूस पड़ जाए तो उस केस में वो लोग को वो अलाउड, मतलब वो चीज़ उनको अलाउड होनी चाहिए। इसलिए अभी हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें हमें मॉडिफाई करने के लिए कुछ क्लॉज डालने पड़ेंगे, कुछ तो ऐसी चीज़ डालनी पड़ेगी उसको लेके ये बाद में कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज कर सकते हैं, समझ गए। तो वो जो चीज़ है ना, टाइम टू टाइम जब कॉन्स्टिट्यूशन को एडिशन उसमें कुछ चीज़ ऐड करना टाइम के हिसाब से बाद में, या कुछ चीज़ें इररिलेवेंट उसको डिलीट करना या उसको मॉडिफाई करना, ऑलरेडी जो कॉन्स्टिट्यूशन में एग्जिस्ट है अगर उसको ऐसी चीज़ करनी था उसको बोला, उस मॉडिफिकेशन को बोला जाता है अमेंडमेंट, समझ गए।
Amendment is nothing but the modification in constitution. तो हमारे जो संविधान निर्माता थे उन्होंने उस चीज़ को अमेंड करने के लिए हमारा जो संविधान है उसमें जो कॉन्स्टिट्यूशन में पार्ट बीस जो है ना, पार्ट सॉरी ट्वेंटी जो है उसमें एक आर्टिकल डाला उन्होंने, आर्टिकल 368, और उस आर्टिकल 368 में इन्होंने ये सारी चीज़ें डाल दी कि कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड, एडिशन, मॉडिफिकेशन, वो सारी चीज़ें कैसे करनी वो सारा उन्होंने डाल दिया। समझ गए आप? तो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें पार्ट ट्वेंटी में एक आर्टिकल आता है, उसका ना, वो आर्टिकल का नाम है आर्टिकल 368। आर्टिकल 368 के अंदर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंडमेंट करने की प्रोविजन है, पावर है। अब वो कैसी है ये देखो, इतने टाइप से हम कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें मैंने Polity का जो लेक्चर है, आप Polity के सीरीज में जाके उसको देख सकते हैं, काफ़ी डिटेल में इसको कवर किया था हमने, लगभग 45 मिनट का लेक्चर था। अब हम बस रिवीजन ले रहे हैं तो मैं आपको ऊपर वो रिव्यू देता हूँ। देखो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में अलग अलग चीज़ें हैं, अब उसको हमें अमेंड करना है फॉर एग्जाम्पल, तो कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसको अमेंड करने के लिए अलग अलग मेजोरिटीज़ होती हैं। मेजोरिटी मतलब क्या, जो चीज़ें बहुत ईजिली हमें चेंज करनी है उसको सिंपल मेजोरिटी से मतलब देखो क्या होता है, पार्लियामेंट में लोकसभा है, लोकसभा में फाइव फिफ्टी टू मेंबर्स हैं, राज्यसभा में दो सौ मतलब ढाई सौ मेंबर हैं। अब आपको कोई चीज़ अमेंड करनी है तो आर्टिकल 368 को आप यूज़ करके अमेंड कर सकते हो, समझ गए। बट अमेंड करेंगे कैसे, जैसे आपको अगर सिटीजनशिप से रिलेटेड कोई चीज़ अमेंड करनी, सिटीजनशिप से रिलेटेड कोई चीज़ अमेंड करनी, तो पार्लियामेंट में एक बिल आएगा। वो बिल कैसे आएगा, हमने देखा था पार्लियामेंट में बिल कैसे आता है, हमने पॉलिटिकल लेक्चर में देखा था कि पार्लियामेंट में कोई भी बिल है वो जब एक्ट बनता है तो वो कैसे बनता है, पहले वो लोकसभा से पास होता है, उसके बाद राज्यसभा से पास होता है, फिर प्रेसिडेंट के पास जाता है, प्रेसिडेंट उस पर साइन मारते हैं, फिर वो एक्ट बन जाता है। जैसे मोटर व्हीकल बिल, बाद में वो मोटर व्हीकल एक्ट बना था। कैसे बना था, क्योंकि वो दोनों सदन से पास हो गया था, लोकसभा से राज्यसभा से, और बाद में वो कहाँ गया था, प्रेसिडेंट के पास गया था, प्रेसिडेंट ने उस पर साइन मारी थी, फिर वो एक्ट बन गया था बिल, समझ गए आप। तो उसी तरीके से कोई भी अमेंडमेंट एक्ट है वो भी बाद में उसको अगर करना है, कोई भी चीज़ चेंज करना, जैसे अभी सिटीजनशिप है, सिटीजनशिप से रिलेटेड हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में काफ़ी आर्टिकल्स लिखे, हमने दो तीन दिन पहले भी देखे थे, आर्टिकल फाइव से मतलब काफ़ी लिखे हुए, समझ रहे ना, फाइव से लेके लगभग ग्यारह तक। अब उसमें अगर कुछ चेंज करना है या मॉडिफाई करना है या डिलीट करना है, उसको हम क्या बोलेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट। तो आर्टिकल 368 को यूज़ करके हम उसको कर सकते हैं, बट तो उसको करेंगे कैसे, देखो उसको ना सिंपल मेजोरिटी से किया जाता है। सिंपल मतलब उसको आर्टिकल 368 की यूज़ नहीं करना पड़ता वहाँ पे, समझ गए ना। तो कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज करने के लिए हर बार आर्टिकल 368 को नहीं यूज़ करना पड़ता। इन तरीके इन जो ये जो चीज़ें इसके हिसाब से अगर मतलब इन मेजोरिटी के हिसाब से अगर चेंज किया जाता है, अमेंड किया जाता है कॉन्स्टिट्यूशन को, तो वो आर्टिकल 368 के अंदर आता है। पर सिंपल मेजोरिटी से अगर किया जाता है तो आर्टिकल 368 का या यूज़ नहीं होता। तो सिंपल मेजोरिटी मतलब क्या, देखो लोकसभा से अगर हमें बिल पास करना है, लोकसभा से चेंज जैसे सिटीजनशिप है वो सिंपल मेजोरिटी से हमें पास करना है, तो लोकसभा से कितने मेंबर होंगे यहाँ पे फाइव फिफ्टी टू मेंबर हैं टोटल। अगर वहाँ पे चार सौ मेंबर अगर प्रेजेंट होंगे ना, तो जितने प्रेजेंट है उसमें से फिफ्टी परसेंट अगर वोट करेंगे, जैसे दो सौ लोगों ने उस बिल पे वोट कर दिया, वो जाएगा राज्यसभा के पास। राज्यसभा में ढाई सौ मेंबर है, वहाँ पे दो सौ लोग प्रेजेंट है, तो उसमें से अगर सौ लोगों ने वहाँ पे साइन कर दिया तो हो जाएगा प्रेसिडेंट के पास, साइन हो गया, हो गया खत्म मांजरा।
सिंपल मेजोरिटी मतलब जितने लोग वहाँ पे प्रेजेंट हैं, समझ गए, जितने लोग वहाँ पे प्रेजेंट हैं और उसमें से आधे लोग अगर एग्री हो जाते हैं उस चीज़ को, समझ गए, लोकसभा और राज्यसभा में जितने लोग प्रेजेंट है उसमें से फिफ्टी परसेंट लोग उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेते हैं, वो बिल पे साइन मार देते हैं, वो बिल प्रेसिडेंट के पास जाएगा और वो एक्ट बन जाएगा, समझ गए। तो अगर इस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ चीज़ें उसको चेंज करवाया जा सकता है, वो सारी चीज़ें मैंने आपको लेक्चर में बताया था। जैसे सिटीजनशिप जो चीज़ है उसको भी उस चीज़ से उस तरीके से, या हमारा जो यूनियन एंड टेरिटरी जो पहला चैप्टर था, सॉरी पहला जो आर्टिकल वन जो था, आर्टिकल टू, आर्टिकल थ्री, आर्टिकल फोर, वो जो हमने देखा था यूनियन टेरिटरी, अगर हमारा जो देश का लैंड कोई बॉर्डर चेंज करना है किसी स्टेट का अलग दूसरे स्टेट से या इंटरनेशनल बॉर्डर अगर हमें चेंज करना है तो वो हम सिंपल मेजोरिटी से करते हैं, उसके लिए आर्टिकल थ्री सिक्सटी एट की जरूरत नहीं होती। तो कैसे होता है, हमने मैंने बताया ना आपको फिफ्टी फिफ्टी दोनों में से प्रेजेंट और वोटिंग, और उसके बाद वो प्रेसिडेंट के पास जाएगा, वो खत्म हो जाएगा। बट कुछ चीज़ ऐसी होती है उसके लिए एब्सोल्यूट मेजोरिटी चाहिए होती है। एब्सोल्यूट मेजोरिटी मतलब क्या, टोटल जो स्ट्रेंथ है हाउस की, टोटल लोकसभा की स्ट्रेंथ कितनी है, फाइव फिफ्टी टू, राज्यसभा की ढाई सौ, तो टोटल जो है भले वहाँ पे चार सौ लोग प्रेजेंट हो पर फाइव फिफ्टी टू का आधा कितना होता है, उतने लोग वहाँ पे चाहिए। जैसे अगर राज्यसभा है, राज्यसभा में ढाई सौ मेंबर है तो उसके आधे कितने होते हैं, ढाई सौ के आधे कितना, सवा सौ मेंबर हो जाते हैं, ढाई सौ के आधे। तो भले उधर दो सौ ही प्रेजेंट या डेढ़ सौ ही प्रेजेंट हो, वो सवा सौ लोग ने वहाँ पे उस पर साइन करना चाहिए तभी वो बिल पास होगा। उसको बोलते हैं एब्सोल्यूट मेजोरिटी। मतलब अगर संविधान को अगर एब्सोल्यूट में कोई ऐसा टॉपिक है उसमें लिखा है कि अगर इसको चेंज करना है तो एब्सोल्यूट मेजोरिटी चाहिए, तो एब्सोल्यूट मेजोरिटी मतलब क्या, टोटल जितने स्ट्रेंथ है भले वहाँ पे लोग एब्सेंट हो, टोटल स्ट्रेंथ के आधे आधे से ज़्यादा लोग चाहिए, समझ गए। उसके बाद स्पेशल मेजोरिटी, हमारे संविधान में कुछ ऐसी चीज़ें हैं उसको अगर आपको चेंज करवाना है, जैसे रिजर्वेशन टॉपिक है या कुछ भी जीएसटी चीज़ें, कुछ भी ऐसी चीज़ें, बहुत ज़्यादातर fundamental right, fundamental duty, DPSP, ऐसे काफ़ी चीज़ें हैं, उसको अगर आपको अमेंड करना है, चेंज करना है, मॉडिफाई करना है, तो आपको पार्लियामेंट में उसके लिए स्पेशल मेजोरिटी चाहिए होती है। स्पेशल मेजोरिटी मतलब क्या, जितने प्रेजेंट है और उसमें से आर्टिकल 368 को यूज़ करके उस चीज़ को अमेंड किया जा सकता है। मतलब अगर जैसे हमारे संविधान में लिखा हुआ है, प्रियम्बल है, उसमें सेकुलर वर्ड डाला है, उसको अगर कल हटाना है, उसको तो हटा नहीं सकते, वो बेसिक स्ट्रक्चर में आता है, वो पता लगे, मतलब समझ रहे ऐसे कुछ संविधान में कुछ चीज़ है उसको हटाना है तो उसके लिए अगर आपको क्या चाहिए, स्पेशल मेजोरिटी चाहिए, तो स्पेशल मेजोरिटी चाहिए तो उसको आपको अगर हटाना है, अमेंड करना है, तो आपको आर्टिकल 368 को यूज़ करके वहाँ पे बिल लाना पड़ेगा पार्लियामेंट में। उसमें जितने टोटल मेंबर है उसमें से टू थर्ड मेजर मेंबर मतलब 66 मेंबर वहाँ पे उस पर साइन करेंगे लोकसभा से, उसके बाद राज्यसभा से, उसके बाद वो मैटर कहाँ पे जाएगा, वो मैटर जाएगा प्रेसिडेंट के पास, और प्रेसिडेंट के पास जाने के बाद उस पर सिग्नेचर होगा और फिर वो क्या होगा, वो अमेंड हो जाएगा, समझ गए। तो हमने ये देखा स्पेशल मेजोरिटी में कितना, टू थर्ड, सिक्सटी सिक्स परसेंट लोगों को वोट चाहिए। बाद में special majority of member of parliament and consent of the state, मतलब कुछ ऐसी चीज़ें होती है जैसे जीएसटी या प्रेसिडेंट का इलेक्शन का प्रोसीजर है, अगर प्रेसिडेंट का इलेक्शन का जो प्रोसीजर है उसको अगर आपको चेंज करवाना होगा ना पार्लियामेंट से, अलग तरीके से प्रेसिडेंट का चुनाव करवाना है हमें, तो पहली जो चीज़ है उसको हटाना पड़ेगा, उसको मॉडिफाई करना पड़ेगा, तो पार्लियामेंट में आपको बिल लाना पड़ेगा, उसमें two third majority, special majority तो चाहिए चाहिए, लोकसभा से टू थर्ड मेजोरिटी, राज्यसभा से टू थर्ड मेजोरिटी, उसके बाद वो चीज़ जाएगी जो स्टेट से अलग अलग, उसमें से आधे से ज़्यादा स्टेट ने वो चीज़ एक्सेप्ट करनी चाहिए, आधे से ज़्यादा स्टेट के विधानसभा में वो बिल जाएगा, वहाँ पे वो सिंपल मेजोरिटी से उसको पास करेंगे, मतलब आधे से ज़्यादा लोग उसमें मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव जो एम एल ए हो गए, वो विधायक जो आमदार, वो उसको साइन करेंगे। ऐसे हमारे अट्ठाईस स्टेट है, उसमें से अगर पंद्रह स्टेट ने उसको पास कर दिया समझ रहे हैं ना। प्रेसिडेंट के इलेक्शन को प्रोसीजर चेंज करवानी है आपको। अभी जैसे इलेक्शन होता है प्रेसिडेंट का, वो हमने देखा था कैसे होता है, इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है। ये जो अलग अलग हमारे जो क्या होता है प्रेसिडेंट, ये जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं यानी एमएलए होते हैं, ये प्रेसिडेंट के इलेक्शन उसको चुनाव मतलब उसका चुनाव करते हैं। कल अगर हमें उसको चेंज करवाना है, किसी और तरीके से प्रेसिडेंट का इलेक्शन करवाना है या डायरेक्ट जनता द्वारा प्रेसिडेंट को चुनवाना है, मतलब उसका चुनाव करवाना है, तो फिर क्या करना पड़ेगा, पहला जो प्रोसेस उसको मॉडिफाई करना पड़ेगा। उसके लिए हमें पार्लियामेंट में बिल लाना पड़ेगा, two third majority sixty six percent member of parliament present and voting वहाँ पे होनी चाहिए लोकसभा में, राज्यसभा में, और आधे से ज़्यादा जो स्टेट है उसकी जो विधानसभा है उसमें वो बिल सिंपल मेजोरिटी से पास होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तभी वो बिल वहाँ से पास हो जाएगा। इस तरीके से वो थ्री सिक्सटी एट के तहत अमेंडमेंट होगा, समझ गए। उसके बाद एब्सोल्यूट मेजोरिटी, उसके बाद हमने देखा था इफेक्टिव मेजोरिटी। इफेक्टिव मेजोरिटी मतलब क्या, जैसे टोटल मेंबर कितने, ढाई सौ मेंबर राज्यसभा में, और उसमें से ऊपर वाले जो, जो कितने ढाई सौ मेंबर हैं टोटल, दस लोग मर चुके हैं, दस लोग मर चुके हैं तो उसको काउंट नहीं किया जाएगा। फिर टोटल कितने पकड़े जाएंगे, दो सौ चालीस। बट एब्सोल्यूट मेजोरिटी में क्या होता है, एब्सोल्यूट मेजोरिटी में टोटल पकड़ा जाता है, भले वो वहाँ पे हो, मरे हो, कुछ भी हो, समझ रहे, वहाँ पे वो इलेक्टेड हो या ना हो, समझ रहे, मतलब दो ढाई सौ मेंबर राज्यसभा में, अगर पचास मेंबर रिजाइन भी मारा हो तभी ढाई सौ से आधे हो चाहिए आपको, कहाँ पे, एब्सोल्यूट मेजोरिटी में। पर इफेक्टिव मेजोरिटी में क्या होता है, जो लोग एब्सेंट होते हैं या जो पद खाली होते हैं उनको छोड़ के फिर उसके आधे, समझ गए आप। तो इस तरीके से हमने आज का जो हमारा लेक्चर है ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट का, उसको हमने देख लिया कि अगर आपको कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करना है तो आपको सिंपल मेजोरिटी से कर सकते हैं। फिफ्टी परसेंट जो लोग हैं टोटल लोकसभा राज्यसभा से वो प्रेजेंट एंड वोटिंग हो सकता है, वो आर्टिकल थ्री सिक्सटी एट के अंदर आता नहीं। पर बाकी अगर आपको स्पेशल मेजोरिटी, बाकी सारी मेजोरिटी वो आर्टिकल थ्री सिक्सटी एट के अंदर आता है, उस तरीके से आप कॉन्स्टिट्यूशन को चेंज कर सकते हैं, समझ गए, अमेंड कर सकते हैं। इसके रिलेटेड अगर आपको डिटेल में जाना है तो आप उधर वो जो वीडियो है वो आप देख लो, ये हमारा बस रिवीजन था, समझ गए। तो आज का जो हमारा रिवीजन का लेक्चर था इसमें हम बस इतना ही। अब इसमें किसी एक बच्चे ने कमेंट किया पार्थ ललित ने की, श्रीलंका ने क्या कमेंट किए, सर लेक्चर के बाद कल के इक्लिप्स के बारे में भी बताओ। अब देखो ये ना, ये जो है मतलब जैसे हमने देखा था कितना इक्कीस जून, आप एक काम करो, ये जो season of the earth, season of the earth एक चैप्टर है, ये अभी मैंने ना हमने रिवीजन में दिया देखा था कितना चार पाँच दिन पहले, वो वाली वीडियो जो है ना उसको जाके आप देखो, उसमें मैंने एकदम डिटेल में बताया आपको कि जो अर्थ है वो जैसे यहाँ पे देखो ये सन है, यहाँ पे अर्थ है, अर्थ यहाँ पे होती है इक्कीस जून को, उसके बाद यहाँ से यहाँ पे आती है, समझ यहाँ से यहाँ पे जाती है, यहाँ से यहाँ पे जाती है। ये जो दो पोजीशन है इसको क्या बोलते हैं, इसको इक्विनॉक्स बोलते हैं, इसको समर सॉल्स्टिस बोलते हैं, इसको विंटर सॉल्स्टिस बोलते हैं। समर सॉल्स्टिस में क्या होता है, अर्थ जो होती है ना, अर्थ ट्वेंटी थ्री कितनी टिल्टेड है, ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव टिल्टेड है, समझ गए, वो अर्थ सन को चक्कर लगाती है। तो समर सॉल्स्टिस में क्या होता है, जो नॉर्थ नदर्न हेमिस्फीयर ना, वहाँ पे इक्कीस जून में क्या हो जाता है, जो दिन होता है सबसे बड़ा होता है नदर्न हेमिस्फीयर में, समझ गए। वो क्योंकि अर्थ जो है वो अर्थ का जो टिल्ट है वो ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव, तो नदर्न जो हेमिस्फीयर है वो झुका होता है अर्थ की तरफ, इसकी वजह से पूरी जो सनरेज है वो वहाँ पे आती है, समझ गए। और यहाँ पे ऐसा होता है ना, बाद में क्या होता है, अर्थ घूम घूम के यहाँ पे आती है, जब यहाँ पे चलते थे तो वो इक्वल हो जाता है, डे और नाइट्स इक्वल हो जाते हैं इक्विनॉक्स पे दोनों जगह। बट यहाँ पे क्या हो जाता है, यहाँ पे इक्कीस जून को ना यहाँ पे नदर्न हेमिस्फीयर है सारा का सारा फोकस वहाँ पे आ जाता है, इसलिए ये अर्थ ये जो है सबसे बड़ा दिन हो जाता है यहाँ पे, जो दिन है ना सन, मतलब वहाँ पे सन वो सबसे बड़ा होता है, मतलब दिन बड़ा होता है वहाँ पे इक्कीस जून को। और वही होता है यहाँ पे जब दिसंबर आता है, वो कितना डेट है, बाईस दिसंबर या शायद तेईस तेईस दिसंबर है, उस टाइम पे जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है उसमें सबसे छोटा दिन होता है और सबसे बड़ी रात होती है। और उस टाइम पे जो विंटर हेमिस्फीयर है, सॉरी सदर्न हेमिस्फीयर है, वहाँ पे winter sorry summer solstice side, winter solstice side में वहाँ पे सबसे बड़ा दिन होता है। अब इक्कीस दिन, इक्कीस जून है हमारे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में सबसे बड़ा दिन होगा, पर जो ऑस्ट्रेलिया वगैरह वो जो देश है ना वहाँ पे, वहाँ पे सबसे छोटा दिन होगा, क्योंकि वहाँ पे रात बड़ी होगी। क्योंकि वहाँ पे रात बड़ी होगी तभी तो हमारे यहाँ पे दिन बड़ा होगा ना, क्योंकि आधा आधा आप इमेजिन कर रहे हो ना, ये चीज़ आप सीजन ऑफ द अर्थ जो चैप्टर है उसमें आप ये चीज़ देख सकते हो। ये अभी दो तीन दिन पहले इसकी रिवीजन ली थी, उसको मैं काफ़ी डिटेल में ये चीज़ मैंने आपको बताई थी, समझ गया आप? तो आज का जो लेक्चर है हमारा इसमें बस इतना ही। Thank you so much, enjoy.